हेलो, गुड इवनिंग, स्वागत है आपका ऑनलाइन प्लेटफॉर्म ऑफ GENOMic में एक बार फिर। जैसा कि आप जानते हैं जो डिस्कशन चल रहा है एमसीक्यूज़, और आज हम उसी क्रम को आगे बढ़ाते हुए मेडिकल सर्जिकल नर्सिंग के कुछ एमसीक्यूज़ हैं उनका हम डिस्कशन करेंगे। सभी जुड़ जाइए, एक इनिंग हो गई है, अब आप आ सकते हैं, जो भी जुड़ना चाहे वो जुड़ सकता है। आ, वहाँ पे तो टीम अच्छा खेली है, अब देखते हैं आप कितना अच्छा खेलते हैं। आपके लिए भी हम देखेंगे कि आपका जो परफॉर्मेंस है वो कैसा रहता है। सभी जुड़े ताकि जो डिस्कशन है उसको चालू किया जाए। पुष्पा बाबू आपका सबसे पहले मैं स्वागत करता हूँ। रवि गुप्ता जी, शालिनी पाल, पूनम चिल्लर, सुमित, राधा राघव, नरेंद्र सिनसिनवार, वर्सेस शर्मा जी, Surendra Gujjar ji, Rebecca Lawrence, as I told you foreign से भी देख रहे हैं बच्चे कुछ हमारे, अभिमन्यु उपाध्याय, सभी का स्वागत है बच्चों। जैसे हम देख रहे हैं प्रीवियस क्लास के अंदर भी हमने कुछ एमसीक्यूज डिस्कस किए थे, मल्टीपल चॉइस जो क्वेश्चंस है उनका ही हम डिस्कशन कर रहे हैं। अनिवार्य नहीं है कि एग्जाम में मल्टीपल चॉइस वाले ही पूछे, इसके अलावा भी आपको पूछा जा सकता है, क्योंकि आजकल जो पैटर्न है उसमें काफ़ी कुछ परिवर्तन है। सभी जुड़े और जो डिस्कशन है उसको हम चालू करते हैं। हम कोशिश करेंगे कुछ ऐसे टॉपिक को टच करने का, कुछ ऐसे कंटेंट को टच करने का जो शायद आपको एग्ज़ाम के पर्सपेक्टिव से महत्वपूर्ण हो। सभी का स्वागत है बच्चों, और इसी क्रम को आगे बढ़ाते हैं। पहला प्रश्न है उसको देखते हैं, आप उसको पढ़ें और आप उसके बारे में बताएं कि आपको क्या उचित आंसर लगता है। सभी जुड़े। क्वेश्चन है आपका स्क्रीन पे, आप उसको देखिए बच्चों, और देख के आप देखें कि कौन सा आंसर आपको लगता है सही है। जी हाँ, स्वागत है योगेंद्र जी, आपका स्वागत है, नरेंद्र जी स्वागत है, कमलेश जी, अनिल चौधरी जी, विजय सोनू, भूपेश, सभी भैया। चलो पहला प्रश्न है आपका स्क्रीन पे, प्रश्न को पढ़ें और प्रश्न के रिगार्डिंग जो भी कंटेंट है उसको हम सेम टाइम रिवील करेंगे। निमान से, हाँ भरत जी आपका, भरत जैन निमांस, स्वागत है बेटा आपका भी। एम्स कल्याणस्तु। पहला क्वेश्चन है बच्चों स्क्रीन पे, A female client has been diagnosed with chronic renal failure. She is a candidate for either peritoneal dialysis or hemodialysis and must make a choice between two. Which information should nurse give her to help her decide?
एक फीमेल है जिसको सीकेडी है और पेरिटोनियल डायलिसिस और हीमोडायलिसिस के बीच में चॉइस की बात हो रही है, तो आपको यहाँ पे आइडेंटिफाई करना है कि कौन सा इंफॉर्मेशन है जो नर्स उसको बताती है। Which information should nurse give her to help her to decide. इसका मतलब आपको फैक्ट आइडेंटिफाई करना है जो हीमोडायलिसिस और पेरिटोनियल डायलिसिस के रिगार्डिंग सही है। मतलब आपको ट्रू इंफॉर्मेशन आइडेंटिफाई करनी है, आपको फैक्चुअल इंफॉर्मेशन आइडेंटिफाई करनी है। NORCET एस्पिरेंट वेलकम। आपको क्या लगता है कि हीमोडायलिसिस क्या है, पेरिटोनियल डायलिसिस क्या है, दोनों के क्या इंडिकेशंस हैं, दोनों के क्या कॉन्ट्रा इंडिकेशन हैं, दोनों के अंदर क्या प्रिंसिपल इन्वॉल्व होते हैं और दोनों के अंदर क्या नर्सिंग रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ होती हैं, उन चीज़ों का कहीं ना कहीं आपको ध्यान होना चाहिए। जैसे मैं आपको बता रहा हूँ हीमोडायलिसिस, पेरिटोनियल डायलिसिस, तो जैसे मैं देख रहा हूँ ए बी बच्चे ए बी आंसर दे रहे हैं, कुछ बच्चे बी भी आंसर दे रहे हैं। इसी बीच सुरेंद्र जी भी आए हैं, उनका भी स्वागत है। सर का सभी बच्चे स्वागत करें। सुरेंद्र जी शर्मा जो कि जुड़े हैं, आपका हौसला वर्धन करने के लिए वह भी आए हुए हैं। तो जैसे मैं देख पा रहा हूँ ज़्यादातर मेजोरिटी ऑफ इंडिविजुअल जो हैं वह आंसर दे रहे हैं ए। तो ए क्या बोल रहा है कि haemodialysis involve less time to filter the blood but the client must consider time, distance and inconveniences. A option बोल रहा है कि बॉस हीमोडायलिसिस जो है वह पेरिटोनियल डायलिसिस के कंपेयर में कम टाइम कंज्यूम करता है। बी ऑप्शन है haemodialysis involve more time to filter the blood than peritoneal dialysis. तो ये दोनों एक दूसरे के कॉन्ट्राडिक्शन है। इसका मतलब ऑप्शन ए जो है वह करेक्ट है, क्योंकि हम जानते हैं कि हीमोडायलिसिस है वह लेस टाइम कंज्यूम करता है किसके कंपैरिजन में, पेरिटोनियल डायलिसिस के कंपैरिजन में। तो ऑप्शन बी गलत हो गया। Peritoneal dialysis has almost no complication. ऐसा नहीं है बच्चों कि पेरिटोनियल डायलिसिस जब हम करते हैं तो पेरिटोनियल डायलिसिस के साथ भी कॉम्प्लिकेशन देखी जाती हैं, और ये लेस टाइम कंज्यूम करता है, लेस टाइम वापस बोल रहा है, तो ये भी गलत आंसर है। Peritoneal dialysis required that home health nurse prepare and administer to treat. अनिवार्य नहीं है कि होम हेल्थ नर्स हो, ये सेल्फ एडमिनिस्ट्रेशन भी किया जा सकता है। तो इसका मतलब ये है कि जिन बच्चों ने ऑप्शन ए बोला है वह करेक्ट है, बाकी क्यों गलत है वो मैं बता देता हूँ। ऑप्शन डी बच्चों इसलिए गलत है क्योंकि ये यूँ बोल रहा है कि पेरिटोनियल डायलिसिस करने के लिए होम हेल्थ नर्स रिक्वायर्ड होती है। अनिवार्य नहीं है बच्चों। पेरिटोनियल डायलिसिस को जब हम पढ़ेंगे तो हम देखेंगे कि पेरिटोनियल डायलिसिस है वह पेशेंट अपने द्वारा सेल्फ एडमिनिस्ट्रेशन कर सकता है, इसलिए ये ऑप्शन जो है ऑप्शन डी इसलिए गलत है। ऑप्शन सी क्यों गलत है? ऑप्शन सी यूँ बोल रहा है कि peritoneal dialysis has almost no complication. ऐसा नहीं है, आप देखोगे पेरिटोनियल डायलिसिस के साथ भी कॉम्प्लिकेशन होती हैं। जैसे हमने पढ़ा है कि साहब क्या कॉम्प्लिकेशन होती है, बहुत सबसे मोस्ट कॉमन होती है वो क्या होती है, पेरिटोनाइटिस होती है। पेरिटोनाइटिस होता है, अबनॉर्मल अब्डोमिनल पेन होता है, अबनॉर्मल आउटफ्लो होता है, इनसफिशिएंट आउटफ्लो होता है, ऐसी बहुत सी कॉम्प्लिकेशन होती हैं। इसका मतलब ये भी गलत है। और बी क्यों गलत है? तो बी ये बोल रहा है कि साहब ये यूँ बोल रहा है कि हीमोडायलिसिस इन्वॉल्व मोर टाइम, नहीं ऐसा नहीं है। इवन पेरिटोनियल डायलिसिस जो है वह ज़्यादा टाइम कंज्यूम करता है किसके कंपैरिजन में, हीमोडायलिसिस के कंपैरिजन में। इसलिए जो ऑप्शन ए जो है वह करेक्ट आंसर है इस पर्टिकुलर प्रश्न का। तो हम थोड़ा बहुत ज्ञान अर्जित करते हैं डायलिसिस के बारे में, कुछ बेसिक बातें हैं डायलिसिस की जो मैं इसी प्रश्न, क्योंकि ये प्रश्न डायलिसिस से रिलेटेड है तो कहीं ना कहीं हम कोशिश करेंगे कुछ बेसिक कंसेप्ट्स हैं उनको एड्रेस करने का। जैसे हम शब्द यूज करते हैं बेटा डायलिसिस, तो डायलिसिस क्या होता है? डायलिसिस एक प्रोसेस का नाम है जिसके द्वारा हम जो भी डिजीज्ड रीनल फंक्शन है उन रीनल फंक्शन को रिप्लेस करते हैं। तो उस रिप्लेसमेंट करने वाले प्रोसीजर का नाम है डायलिसिस। अब हम ये कैसे रिप्लेस करते हैं, तो दो टाइप होता है, एक तो होता है बॉस हीमोडायलिसिस और दूसरा होता है पेरिटोनियल डायलिसिस। हीमोडायलिसिस के अंदर हम क्या करते हैं, हम डायलिसिस परफॉर्म करने के लिए उस व्यक्ति के ब्लड का इस्तेमाल करते हैं। If blood is being use to perform dialysis तो उसको हम हीमोडायलिसिस बोलते हैं। और अगर हम डायलिसिस को परफॉर्म करने के लिए उस व्यक्ति के अंदर पेरिटोनियल कैविटी का इस्तेमाल करते हैं, आप क्या यूज करते हैं बच्चों, peritoneal cavity. If someone is using peritoneal cavity to perform dialysis तो उसको हम पेरिटोनियल डायलिसिस बोलते हैं। जो हीमोडायलिसिस होता है उस हीमोडायलिसिस के बारे में कुछ बातें हम सुनते हैं। पहली इंपॉर्टेंट बात यह है बेटा कि हीमोडायलिसिस को परफॉर्म करने के लिए उस व्यक्ति का ब्लड चाहिए। उस व्यक्ति के ब्लड को हम हीमोडायलाइजर करके एक मशीन होती है, उस मशीन के अंदर प्रवाहित करते हैं। और जब आप उस मशीन के अंदर उस ब्लड को प्रवाहित करेंगे तो उस मशीन के अंदर ब्लड का क्या हो जाएगा बॉस, फिल्ट्रेशन हो जाएगा। ऐसा अगर हम कर रहे हैं तो उसको हम हीमोडायलिसिस बोलते हैं।
देखा जाए कंपैरिजन में, तो कंपैरिजन में आपको ये समझना है कि हीमोडायलिसिस जो होता है वह आप इमरजेंसी में परफॉर्म कर सकते हैं। जैसे इमेजिन करो कोई इंडिविजुअल है जिसके अंदर तुरंत हमें डायलिसिस करना है तो तुरंत हम क्या कर सकते हैं, हीमोडायलिसिस को परफॉर्म कर सकते हैं। इसका मतलब ये इमरजेंसी में भी यूज होता है, ये इलेक्टिव केसेस में भी यूज होता है। इलेक्टिव केसेस का मतलब ये है कि इमेजिन करो कोई पेशेंट है जिसको क्रॉनिक किडनी डिजीज है, तो क्रॉनिक किडनी डिजीज के अंदर जब हमें लगता है कि हमें हीमोडायलिसिस करना चाहिए तो आप हीमोडायलिसिस कर सकते हैं। और अक्यूट रीनल इंजरी है तो अक्यूट रीनल इंजरी के अंदर अगर आप चाहते हो कि व्यक्ति के अंदर तुरंत डायलिसिस को परफॉर्म करें तो भी आप इसको कर सकते हैं। लेकिन ये पेरिटोनियल डायलिसिस इमरजेंसी में यूज नहीं होता, ये रादर किस में यूज होता है boss, elective case, elective scenario के अंदर ही यूज होता है। तो पहला डिफरेंस मैंने बोला कि साहब हीमोडायलिसिस में ब्लड को यूज करते हैं, ब्लड को मशीन में प्रवाहित करते हैं और डायलिसिस को परफॉर्म करते हैं, तो उसको हम हीमोडायलिसिस बोल रहे हैं। पेरिटोनियल डायलिसिस के अंदर हम पेरिटोनियल कैविटी को यूज करते हैं, इसलिए हम इसको पेरिटोनियल डायलिसिस बोलते हैं। हीमोडायलिसिस इमरजेंसी में भी किया जाता है, इलेक्टिव सिनेरियो में भी किया जाता है, जबकि पेरिटोनियल डायलिसिस इमरजेंसी में परफॉर्म नहीं किया जाता। इसका जो, अ, इंडिकेशन है वह इलेक्टिव सिनेरियो है वह रादर ज़्यादा है। तीसरी इंपॉर्टेंट बात है कि साहब ये जो हीमोडायलिसिस है वह इंडिविजुअल के अंदर एब्सोल्यूट करेक्शन करता है, मतलब जो करेक्शन करता है वो बहुत अच्छा कर सकता है, और पेरिटोनियल डायलिसिस के अंदर एब्सोल्यूट करेक्शन नहीं देखा जा सकता। आप देखेंगे साहब हीमोडायलिसिस जो है उसके अंदर क्या इंपॉर्टेंट बातें हैं, क्या इंडिकेशन है, तो इंडिकेशन तो वही सीकेडी है। आप देखेंगे साहब हीमोडायलिसिस जो है उसके अंदर क्या प्रिंसिपल इन्वॉल्व होते हैं, अगर आपको एग्जाम में पूछे तो आप याद रखना जो प्रिंसिपल हीमोडायलिसिस में इन्वॉल्व होते हैं वह एक तो होता है साहब डिफ्यूजन, दूसरा जो प्रिंसिपल इन्वॉल्व होता है जिसको हम बोलते हैं ऑस्मोसिस, और तीसरा जो प्रिंसिपल इन्वॉल्व होता है उसको हम बोलते हैं ultra filtration. Ultra filtration, diffusion, osmosis, ये तीन इंपॉर्टेंट प्रिंसिपल हैं जो हीमोडायलिसिस के अंदर यूज होते हैं। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न हीमोडायलिसिस के रिगार्डिंग है कि साहब इसके अंदर डायलिसिस की फ्लो रेट क्या होगी, तो जो ब्लड के फ्लो रेट होगी, ब्लड फ्लो रेट जो होगी, जो हम देखने वाले हैं हीमोडायलिसिस में, वह लगभग 300 से 500 एम एल पर मिनट होती है साहब। दूसरा बात यह है कि यहाँ पे डायलिसिस जो है वह जनरली कितनी बार रिकमेंड किया जाता है, तो आप रिकमेंडेशन की बात करें तो रिकमेंडेशन किया जाता है डायलिसिस में किसी व्यक्ति को जिसको क्रॉनिक किडनी डिजीज है 3 टाइम इन अ वीक, 3 बार एक सप्ताह में जनरली रिकमेंडेशन किया जाता है।
इंपॉर्टेंट है कि ईच सेशन आपको पूछे कि हर सेशन जो होता है उसका क्या ड्यूरेशन होता है, तो हर सेशन का जो ड्यूरेशन होता है वह लगभग चार घंटे होता है। फोर आवर्स के अंदर हम देखते हैं तो जो रीनल फंक्शन है वो बेटा रिप्लेस हो जाते हैं। इसी प्रकार आप देखते हैं, आपको पहला सेशन की बात करें कि फर्स्ट सेशन जो होता है हीमोडायलिसिस का वह कितना होता है, क्या ड्यूरेशन होता है, लगभग दो से तीन घंटे जो होते हैं वह पहला सेशन के हम देखते हैं ड्यूरेशन होता है। तो ये बेसिक बातें हैं जो आपको हीमोडायलिसिस के रिगार्डिंग ध्यान में होनी चाहिए। तो पहली बात बोली ब्लड यूज होता है, हीमोडायलाइजर यूज होता है, इमरजेंसी में करते हैं, इलेक्टिव प्रोसीजर है, एब्सोल्यूट इसमें करेक्शन होता है। जो प्रिंसिपल इन्वॉल्व होते हैं वो होते हैं डिफ्यूजन, ऑस्मोसिस और अल्ट्रा फिल्ट्रेशन। ठीक है साहब, ये तीन इंपॉर्टेंट प्रिंसिपल है जो इसके अंदर इन्वॉल्व होते हैं। यहाँ पे जो ब्लड के जाने की फ्लो रेट है वो कितनी होती है, तो 300 से 500 एम एल पर एम ए पर मिनट ब्लड की फ्लो रेट होती है। जो रिकमेंडेड रिकमेंडेड डायलिसिस एक सप्ताह में कितने करते हैं, लगभग तीन टाइम हम परफॉर्म करते हैं। अगर आपको एग्जाम में पूछे कि एक सेशन जो होता है डायलिसिस का, हीमोडायलिसिस का, वो कितना होता है, तो आपको आंसर देना लगभग चार घंटे के आसपास होता है। ये अलग बात है कि हमारी जो हॉस्पिटल के अंदर सेटिंग्स होंगी वहाँ पे हम जो ये डायलिसिस परफॉर्म करते हैं वह जल्दी भी कर लेते होंगे, लेकिन जो एब्सोल्यूट बात कही गई है वह ये है कि चार घंटे के आसपास हम देखते हैं इस सेशन जो होता है वह होता है। लगभग पहला जो सेशन हम करते हैं वह कितना होता है, दो से तीन घंटे का होता है, जो आपको याद रखना है। अगर आपको एग्जाम में पूछे कि हीमोडायलिसिस की कॉम्प्लिकेशंस क्या हैं, क्योंकि ये पूछा हुआ प्रश्न है, तो एक तो इम्पोर्टेंट बात आपको ये पूछी जाती है कॉम्प्लिकेशन, तो कॉम्प्लिकेशन में आपको याद रखनी है मोस्ट कॉमन अगर आपको कॉम्प्लिकेशन पूछता है तो वह मोस्ट कॉमन कॉम्प्लिकेशन तो है बेटा हाइपोटेंशन। हाइपोटेंशन जो होता है वह मोस्ट कॉमन कॉम्प्लिकेशन है। इसके अलावा कॉम्प्लिकेशन अगर हम देखें तो हम देखते हैं पेशेंट के अंदर एयर एम्बोलिज्म हो सकता है। आप देखते हो जब हीमोडायलिसिस परफॉर्म करते हैं तो ब्लड जो है वह शरीर के बाहर जाता है मशीन में और वापस आता है, तो इस दौरान हवा अंदर आ सकती है, तो एयर एम्बोलिज्म होता है। बहुत बार हम देखते हैं पेशेंट के अंदर जो कॉम्प्लिकेशन होती है जिसको हम बोलते हैं डिसइक्विलिब्रियम सिंड्रोम। ये जो डिसइक्विलिब्रियम सिंड्रोम है वह अनादर इंपॉर्टेंट कॉम्प्लिकेशन है जो डायलिसिस के दौरान हो जाती है किसी इंडिविजुअल में। उसका जो मुख्य कारण है वह ये है कि बहुत जल्दी आप डायलिसिस को परफॉर्म करते हैं और बहुत जल्दी करने का वजह से पेशेंट के अंदर इंट्राक्रेनियल प्रेशर है वह बढ़ जाता है। हम देख सकते हैं पेशेंट के अंदर बच्चों ब्लीडिंग हो सकती है, पेशेंट के अंदर हेमरेज हो सकता है, पेशेंट में इलेक्ट्रोलाइट डिस्टर्बेंस हो सकते हैं, पेशेंट के अंदर इन्फेक्शन हो सकता है, पेशेंट के अंदर असलरेटेड एथेरोस्क्लेरोसिस हो सकता है, आप याद रखना असलरेटेड एथेरोस्क्लेरोसिस, ये भी एक इंपॉर्टेंट कॉम्प्लिकेशन है जो हीमोडायलिसिस के साथ हो सकती है इंडिविजुअल में। इसके अलावा अगर हम देखें तो इस व्यक्ति में कार्पल टनल सिंड्रोम हो सकता है। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट कॉम्प्लिकेशन है जो देखी जा सकती हैं। अगर आपको पूछता है एग्जाम में मोस्ट कॉमन, तो मोस्ट कॉमन आपको हाइपोटेंशन याद रखनी है। इसके अलावा लाइफ थ्रेटनिंग कौन सा हो सकता है, तो एयर एम्बोलिज्म है, डिसइक्विलिब्रियम सिंड्रोम है, ब्लीडिंग हेमरेज है, इलेक्ट्रोलाइट डिस्टर्बेंस है, इन्फेक्शन होना, पेशेंट के अंदर असलरेटेड अथेरोस्क्लेरोसिस, रिपीटेड डायलिसिस के साथ ये कॉम्प्लिकेशन बहुत याद देखी जाती है। आप देख सकते हैं कार्पल टनल सिंड्रोम। तो ये सभी कॉम्प्लिकेशन या इनमें से कुछ कॉम्प्लिकेशन हम देखते हैं किसी व्यक्ति को जिसको हम डायलिसिस परफॉर्म कर रहे हैं। तो ये कुछ बातें हैं जो आपको ध्यान में होनी चाहिए किसके रिगार्डिंग, डायलिसिस के रिगार्डिंग। तो बस आपको ये याद होना चाहिए कि साहब ये कम टाइम कंज्यूम करता है, इसके लिए हीमोडायलाइजर का ज़रूरत होता है, ये इलेक्टिव और इमरजेंसी प्रोसीजर है, इसके अंदर ये तीन प्रिंसिपल इन्वॉल्व हैं और ये जो कॉम्प्लिकेशंस हैं जो जनरली देखी जाती हैं। बाकी अगर आपको फ्लो रेट पूछे, आपको हर सेशन का टाइम पूछे, तो ये बेसिक बात है जो आपको ध्यान में होना चाहिए। तो ये बेसिक बातें हैं हीमोडायलिसिस के बारे में जो मे बी आपके एग्जाम के अंदर पूछी जा सकती है, तो आपको उसके बारे में ध्यान होना चाहिए। क्या आपको यहाँ पे समझ में आया? डायलिसिस एनसेफेलोपैथी, ठीक है बच्चे, ये भी एक इंपॉर्टेंट कॉम्प्लिकेशन है जो हम देखते हैं व्यक्ति के अंदर, जिसका नाम है डायलिसिस एनसेफेलोपैथी। तो कोई भी इनमें से प्रश्न आपको एग्जाम में पूछा जा सकता है। आपको पूछा हाइपोटेंशन क्यों होता है, तो बोलना सर वॉल्यूम जो है वो बाहर जा रहा है इसलिए ब्लड प्रेशर कम हो जाता है। आपको पूछे कि एयर एम्बोलिज्म क्यों होता है, तो आप बोलना कि साहब ब्लड बाहर जा रहा है और फिर वापस आ रहा है इसलिए एयर एम्बोलिज्म होता है। आपको पूछे डिसइक्विलिब्रियम सिंड्रोम क्यों होता है, तो बोलना साहब इंट्रावस्कुलर जो कंपोजिशन है और जो एक्स्ट्रावस्कुलर कंपोजिशन है उसमें चेंजेस आ जाते हैं इसलिए ऐसा होता है। आपको पूछे डायलिसिस एनसेफेलोपैथी क्यों होता है, तो बोलना साहब एल्यूमिनियम टॉक्सिसिटी का वजह से जो डायलाइसेट बात हम यूज़ कर रहे हैं जिसके अंदर एल्यूमिनियम होता है वह पेशेंट के अंदर क्रॉनिक कॉम्प्लिकेशन लीड करता है जिसको हम डायलिसिस एनसेफेलोपैथी बोलते हैं। ब्लीडिंग हो सकता है क्योंकि आपने एक्सेस बना रखे हैं जहाँ से ब्लड बाहर निकल रहा है तो ब्लीडिंग भी हो सकता है क्योंकि आप फ्लूइड ब्लड के कंपोजिशन को चेंज कर रहे हैं इसलिए इलेक्ट्रोलाइट डिस्टर्बेंस भी हो सकता है। इन्फेक्शन जितने भी हेपेटाइटिस है बी सी जनरली आप देखोगे पेशेंट के अंदर हो सकते हैं। तो कुल मिला के आपको इनके कारण, इनके साइन सिम्टम्स और इनमें क्या मेजर्स करेंगे ये भी आपके एग्जाम के प्रश्न हो सकते हैं। तो याद रखिएगा बच्चों कि प्रश्न कैसे भी माउल्ड हो सकता है, कैसे भी पूछा जा सकता है। बाकी अगर आप अपने कंफर्ट जोन में हैं तो ठीक है, इसका आंसर तो आपने इसलिए दे दिया क्योंकि आपने ये प्रश्न कहीं ना कहीं पढ़ रखा है। लेकिन ऐसा अगर माउल्ड करके पूछेगा तो कहीं ड्रीम इलेवन की टीम में आप ही उस टीम में नहीं होंगे, ऐसा नहीं हो जाए।
तो मैं चाहूँगा कि आप इन चीज़ों को समझें कि मैं क्या बता रहा हूँ, क्वेश्चन कहाँ से बनते हैं, उन चीज़ों के बारे में ध्यान रखिएगा। इसी बीच दूसरे प्रश्न में जाने से पूर्व नरेश जी का हम स्वागत कर लेते हैं कि वह भी आपका हौसला बढ़ाने के लिए आए, लेकिन आप नरेश जी ने सभी को विश किया है, आप सब उनका स्वागत करें साहब। नेक्स्ट प्रश्न है बच्चों, स्क्रीन पे देखें आप उसको, आपको क्या लगता है इसका क्या आंसर हो सकता है। ये भी आपने किसी बुक में पढ़ा होगा तो आपको ध्यान में होना चाहिए इसका आंसर क्या हो सकता है। तो मैं यहाँ प्रश्न के अलावा जो कंटेंट है उसको बताने की चेष्टा कर रहा हूँ। मीनवाइल कि भैया आपको बेसिक ये चीज़ें पढ़नी है, ऐसा मैं बताने के लिए क्लास ले रहा हूँ, है ना। तो ये एमसीक्यूज है वो एक किसी बुक में आपको मिल जाएँगे एज इट इज़, और उस बुक में भी आंसर सी ही करेक्ट है। फिर भी मैं पूछ रहा हूँ आपको कि इसका आंसर क्या है, आप इसको पढ़ें और आप इसका आंसर दीजिए। और नरेश सर का स्वागत भी करते रहिए बीच बीच में। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका स्क्रीन पे, आप इसको देखें, पढ़ें और इसका आंसर बताइए। A female client exhibiting respiratory distress, एक फीमेल क्लाइंट को रेस्पिरेटरी डिस्ट्रेस है। Which of the following sign indicate possible pneumothorax? कौन सा फाइंडिंग्स है वह बोलता है कि साहब patient is having pneumothorax. Next important question, pneumothorax, कौन सा फाइंडिंग बोलता है न्यूमोथोरेक्स? सभी बच्चे इसका आंसर दीजिए कि न्यूमोथोरेक्स का क्या फाइंडिंग हो सकता है। न्यूमोथोरेक्स ऑप्शन फर्स्ट में लिखा है क्रेकल्स एंड रेल्स आते हैं, तो आपको मालूम है कि क्रेकल्स और रेल्स तो तब आते हैं जब पेशेंट में पल्मोनरी कंजेशन हो। If someone is having pulmonary congestion और किसी इंडिविजुअल के अंदर पल्मोनरी एडिमा है, तो पल्मोनरी एडिमा और पल्मोनरी कंजेशन के अंदर जब किसी व्यक्ति में हाइपरवॉल्यूमिया है और वह फेफड़े में आ गया है, उस कंडीशन के अंदर हम देखते हैं तो क्रेकल्स आते हैं, इसलिए ऑप्शन ए जो है वह गलत है। ब्रेडिकार्डिया एंड टेकिकार्डिया कभी भी याद रखिएगा, जब पेशेंट के अंदर रेस्पिरेटरी डिस्ट्रेस होता है तो as a part of compensation जो हार्ट रेट है वह बढ़ी हुई होती है। पेशेंट में आप जनरली देखेंगे टेकिकार्डिया होगा, पेशेंट के अंदर टेकिपनिया और हाइपरवेंटिलेशन होगा। ऑप्शन बी भी गलत है, ऑप्शन ए भी गलत है।
तीसरी बात बोली है कि साहब patient is having shortness of breath and sharp pain on affected side. किसी इंडिविजुअल के अंदर शॉर्टनेस ऑफ ब्रेथ है, he is having respiratory difficulty और शार्प पेन है अफेक्टेड साइड में। चलो एक बार उसको हम कंसीडर कर भी लेते हैं। और ऑप्शन डी है इंक्रीज ब्रेथ साउंड। बेटा इंक्रीज ब्रेथ साउंड नहीं होता, ब्रेथ साउंड जो होता है वह हमेशा याद रखना डिक्रीज हो जाता है। तो बेसिक बात यह है बच्चों की आपको एटलीस्ट कुछ आइडिया होना चाहिए न्यूमोथोरेक्स में। अगर आप इन तीनों ऑप्शन को एलिमिनेट करते हैं तो आप सीधे आंसर पे चले जाएंगे और जो आंसर है वह क्या है, सी। सी बोलता है कि साहब patient is having shortness of breath at the same time affected area के अंदर पेशेंट को शार्प पेन हो रहा है, तो मे बी ये प्रेजेंटेशन हो सकता है न्यूमोथोरेक्स का। क्योंकि आपको मालूम है कि क्रेकल्स रेल्स जो होती हैं वह पल्मोनरी कंजेशन और पल्मोनरी एडिमा में देखा जाता है, इसलिए ऑप्शन ए नहीं है। फिर आपको ये भी मालूम है कि जब पेशेंट के अंदर न्यूमोथोरेक्स होगा तो as a part of compensation tachycardia होगा और टेकीपनिया होगा, तो ये भी आप इसको एलिमिनेट कर सकते हैं ऑप्शन बी को। ब्रेथ साउंड आपको मालूम है डिमिनिश हो जाती है और अगर लंग्स कोलैप्स हो जाए तो जो ब्रेथ साउंड है वह क्या हो जाएगी बेटा, एब्सेंट हो जाएगी। इसका मतलब ऑप्शन डी भी गलत है। तो ऑप्शन सी जो है अगर वह आप इस लॉजिक के साथ <coughs> समझते हैं तो शायद वह सही है, तो ये आपको ध्यान में होना चाहिए, है ना। अब इसी प्रश्न को अगर हम थोड़ा सा माउल्ड कर दे और यहाँ पे न्यूमोथोरेक्स की जगह ये लिख दे कि patient is having pulmonary oedema, फिर आप क्या देखेंगे, तो पल्मोनरी एडिमा। चलो इसी प्रश्न को हम चेंज कर लेते हैं और अब हम लिखते हैं कि patient is having respiratory distress and which of the following sign indicate possible pulmonary oedema. तो बताइए उसका करेक्ट आंसर क्या होगा। तो उसका जो करेक्ट आंसर होगा वह आप देखोगे बेटा क्या होने वाला है, क्या अभी भी सी होने वाला है, पल्मोनरी एडिमा है पेशेंट के अंदर, तो आप किस पे ज़्यादा फोकस करेंगे। तो पल्मोनरी एडिमा अगर मैं लिख देता हूँ न्यूमोथोरेक्स की जगह तो आप आंसर क्या देंगे, तो फिर करेक्ट आंसर होगा वह होगा बच्चे ए। तो प्रश्न के अंदर थोड़ा सा अगर फ्लक्चुएशन कर लें आप तो काफ़ी कुछ चीज़ें हैं वो चेंज हो जाएंगी। इसी में अगर लिख ले कि साहब न्यूमोथोरेक्स छोड़ो, patient is having possible pneumothorax and lungs is collapsed, अगर लिख ले कि साहब लंग्स है वह कोलैप्स हो गया है और फिर यहाँ पे ऑप्शन में ब्रेथ साउंड को कर देता है एब्सेंट, तो फिर आपके लिए इंपॉर्टेंट फाइंडिंग कौन सा होगा? तो अब आप आंसर दे के बताएं कि अब इस प्रश्न में आंसर क्या हो सकता है। चलो वहां पे ए आंसर दे दिया। अब मैं प्रश्न को फिर चेंज कर रहा हूं इसी क्वेश्चन को कि पेशेंट है उसको रेस्पिरेटरी डिस्ट्रेस है बच्चों, हो सकता है उसको न्यूमोथोरेक्स और हो गया है उसका लंग्स कोलैप्स। अब आपको पूछा जा रहा है कि निम्न में से क्या फाइंडिंग देखा जाएगा और ये इंक्रीज की जगह एब्सेंट लिखा हुआ है, तो उसका आधार पे आप इस प्रश्न का क्या आंसर देने वाले हैं, क्या आंसर दे सकते हैं। अब क्या आंसर होगा आप बताइए। अब आंसर होगा, जितेंद्र जी ने एकदम सही बताया है, दीपिका मंडोर ने सही बताया बच्चे, महिमा सिंह ने सही बताया है। अगर ऐसा होगा तो आंसर हो जाएगा डी। तो हे ड्रीम इलेवन, आप समझ पा रहे हैं क्या बता रहे हैं हम? तो माई इलेवन सर्कल जो है उसमें कुछ भी ऐसा चीज़ चेंज होगा अगर आपके थॉट क्लैरिफाइड नहीं है तो आप हमेशा ये मत सोचिए कि आपको एग्जाम में कॉपी पेस्ट क्वेश्चन ही पूछेंगे। कॉपी पेस्ट आएगा तो आंसर आप एकदम सही लगाएंगे, लेकिन अगर थोड़ा सा माउल्ड कर देंगे तो शायद आप जो ऑप्शन एड्रेस करने वाले हो वो चेंज होने वाला है। तो आपको ध्यान होना चाहिए न्यूमोथोरेक्स क्या है, आपको ध्यान होना चाहिए प्लूरल इफ्यूजन क्या है। तो सिंपल सा बात है बेटा, न्यूमोथोरेक्स को मैं पहले भी डिफाइन कर चुका हूँ, लेकिन शॉर्ट में बता रहा हूँ। ये जो प्लूरल स्पेस होता है उस प्लूरल स्पेस के अंदर एटमॉस्फेरिक एयर अगर आ जाए <clears throat> तो उसको हम न्यूमोथोरेक्स बोलते हैं। आइडियली यहाँ पे कोई हवा नहीं है, लेकिन इस स्पेस के अंदर अगर हवा आ जाए वायुमंडल की तो उसको हम प्लूरल, उसको हम न्यूमोथोरेक्स बोलते हैं। और न्यूमोथोरेक्स होगा तो आप देखोगे लंग्स जो है उस लंग्स का जो एक्सपांशन है वो क्या होएगा बेटा, अफेक्ट होगा। हमारा फेफड़ा एक्सपांड नहीं हो पाएगा। कहीं ना कहीं हमारा फेफड़ा है वो क्या हो सकता है बेटा, कोलैप्स हो सकता है। और कोलैप्स होगा तो हमारी जो रेस्पिरेटरी फिजियोलॉजी है वह अफेक्ट हो जानी है बहुत ज़्यादा, और हमको रेस्पिरेटरी फेलियर तक हो सकता है। और इवन बहुत सारी कंडीशन के अंदर हम देखते हैं तो हमें ऑब्स्ट्रक्टिव शॉक हो सकता है। तो ये सब होने वाला है किसी व्यक्ति में जिसको न्यूमोथोरेक्स है। चार इंपॉर्टेंट ऑब्जर्वेशन मैं बता रहा हूं कि न्यूमोथोरेक्स के साइन सिम्टम्स की अगर आप बात करें और नर्सिंग असेसमेंट की अगर हम बात करें तो आपको प्रश्न पूछा जा सकता है कि नर्स इंस्पेक्शन में क्या देखती है। आपको दूसरा प्रश्न पूछा जाए कि एक पेशेंट को न्यूमोथोरेक्स है तो नर्स है वह पाल्पेट करती है तो वह क्या देख सकती है, पाल्पेशन के दौरान क्या हो सकता है। तीसरा प्रश्न आपको पूछा जाए कि एक नर्स एक पेशेंट को असेस कर रही है जिसको न्यूमोथोरेक्स है, उसके अंदर आप परकशन में क्या देखेंगे। और चौथा प्रश्न आपको पूछा जा सकता है कि एक पेशेंट को न्यूमोथोरेक्स है, उस इंडिविजुअल के अंदर हम अस्कल्टेशन में क्या सुन सकते हैं। तो ये चारों चीजें आपको ध्यान में होनी चाहिए कि इंस्पेक्शन में क्या देखेंगे, पाल्पेशन में आप क्या देखेंगे और आप अस्कल्टेशन में क्या सुनेंगे। जैसे बेटा इंस्पेक्शन के अंदर हम देखेंगे तो हम देखेंगे उस व्यक्ति के अंदर बायलेटरल जो चेस्ट मूवमेंट होगा, शायद अगर पर्टिकुलर एरिया अफेक्ट है तो बायलेटरल चेस्ट मूवमेंट जो होंगे वह चेस्ट मूवमेंट क्या हो जाएंगे, अफेक्ट हो जाएंगे। बायलेटरल चेस्ट मूवमेंट जो होंगे वह अफेक्ट हो जाएंगे। हम देखेंगे पेशेंट के अंदर इंस्पेक्शन के दौरान यूनिलेटरल चेस्ट एक्सपांशन होगा। यूनिलेटरल चेस्ट एक्सपांशन इसलिए होगा क्योंकि आप जानते हो एक व्यक्ति का जो फेफड़ा है वह क्या हो गया बेटा, कोलैप्स हो गया है, इसलिए यूनिलेटरल चेस्ट एक्सपांशन होगा। आप लिख सकते हैं पेशेंट के अंदर असिमेट्रिकल चेस्ट एक्सपांशन होगा। क्या होगा बेटा, असिमेट्रिकल चेस्ट एक्सपांशन होगा। जिस प्लूरल एरिया के अंदर हवा भर गई है वह एक्सपांड नहीं करेगा। तो आप बड़ा सिंपल सा बात है कि पेशेंट के अंदर हम देखते हैं तो आपको पूछा जाए भैया इंस्पेक्शन में क्या देखेंगे, तो आप बोल सकते हैं बॉस कि पेशेंट के अंदर असिमेट्रिकल चेस्ट एक्सपांशन होगा, बायलेटरल चेस्ट मूवमेंट है वो एब्सेंट होंगे, मे बी पेशेंट में यूनिलेटरल चेस्ट एक्सपांशन होगा। आप देख सकते हैं इंडिविजुअल के अंदर ये चीजें हम इंस्पेक्शन के दौरान देख सकते हैं, है ना। अगर आपने इंस्पेक्शन में देखा उस व्यक्ति के अंदर सकिंग वुंड है चेस्ट में, तो चेस्ट के अंदर अगर आपको सकिंग वुंड दिखता है, तो सकिंग वुंड अगर आपको दिखता है तो आप समझ जाइएगा उस पेशेंट के अंदर ओपन न्यूमोथोरेक्स है। तो ओपन न्यूमोथोरेक्स के अंदर हम जनरली क्या देखते हैं, सकिंग वुंड देखते हैं चेस्ट पे। तो ये बेसिक चीजें हैं जो हम देखेंगे इंस्पेक्शन के अंदर। वही अगर आपको प्रश्न पूछे कि पाल्पेशन के दौरान क्या होता है, तो बेटा पाल्पेट जब हम करते हैं तो जो टेक्टाइल फ्रीमिटस होता है वह टेक्टाइल फ्रीमिटस जो है वह पेशेंट के अंदर कम हो जाएगा। ये हम पाल्पेशन में देखते हैं। मोर एवर आप देखते हैं पेशेंट के अंदर सबक्यूटेनियस एम्फाइसीमा, जब आप पाल्पेट करते हैं तो सबक्यूटेनियस एरिया के अंदर हवा मिलेगी जिसको हम बोलते हैं सबक्यूटेनियस एम्फाइसीमा। ये जो सबक्यूटेनियस एम्फाइसीमा है वह हम पेशेंट के अंदर देख सकते हैं जिस इंडिविजुअल के अंदर ब्लंट चेस्ट ट्रोमा का वजह से न्यूमोथोरेक्स हुआ है। तो ये चीजें एक इंपॉर्टेंट ऑब्जर्वेशन है जो आप पाल्पेट कर सकते हैं। जब आप परकशन का बात आता है तो आप हमेशा याद रखिएगा जब हवा होती है ज़्यादा तो हम उस व्यक्ति के अंदर क्या देखते हैं, हम उस व्यक्ति के अंदर परकशन करेंगे तो आप देखोगे हाइपर रेजोनेंस मिलेगा। हमें याद रखना है हाइपर रेजोनेंस जो होता है, हाइपर रेजोनेंस, हम पाल्पेट, हम परकशन करेंगे तब हम रिवील्ड करते हैं। अगर यहाँ पे डलनेस है तो डलनेस है तो बेटा जनरली जो डलनेस होता है वह हम देखते हैं प्लूरल इफ्यूजन के अंदर, या पेशेंट को निमोनिया है तो वहां पे हमको डलनेस मिलता है। अदरवाइज अगर आप देखते हो ज़्यादा मात्रा में एयर का अबनॉर्मल एकोमुलेशन है तो हम पेशेंट के अंदर देखेंगे हाइपर रेजोनेंस, ये आप परकशन के दौरान हम देख सकते हैं। होमन क्रश साइन बेटा ऑब्स्ट्रक्टिव कंडीशन में हम देखते हैं, हो सकता है पेशेंट के अंदर, है ना, जैसे स्नो के ऊपर कोई वॉक कर रहा हो जूते पहन के, वैसा आप यहाँ पे एम्फाइसीमा देखते हैं। यहाँ पे हमने देखा साहब अस्कल्टेशन में क्या होगा, अस्कल्टेशन के अंदर जो ब्रेथ साउंड होती है वह ब्रेथ साउंड कम होके बंद हो सकती है। ब्रेथ साउंड डिमिनिश हो जाए तो आप देखना कि साहब पेशेंट के अंदर पार्शियल जो फेफड़ा है वो अफेक्ट है, और अगर ब्रेथ साउंड है वो एब्सेंट हो जाती है तो एब्सेंट ब्रेथ साउंड बताती है कि साहब उस इंडिविजुअल के अंदर जो फेफड़ा है वह कोलैप्स है। तो ये बेसिक बातें हैं जो आपको ध्यान में होनी चाहिए। फिजिकल एग्जामिनेशन जब आप किसी पेशेंट को करते हैं जिसको न्यूमोथोरेक्स है। मोर ओवर बहुत सारी बातें जो ऑलरेडी न्यूमोथोरेक्स का प्रश्न आया था, पहले भी आया था, वहाँ पे हमने डिस्कस किया। इसके अलावा जो बातें थी वो मैंने यहाँ पे आपको बता दी। तो ठीक है, ये आपको ध्यान में होना चाहिए। यहाँ पे ऑप्शन सी जो है वह करेक्ट आंसर है। जिन बच्चों ने ये आंसर दिया है वह बधाई के पात्र हैं, और जिन्होंने ये तुक्का मार के दिया है वह भी बधाई के ही पात्र है। तो ठीक है, ये आपको ध्यान में होना चाहिए इसके रिगार्डिंग। तो आप समझ पा रहे हैं क्या बताया जा रहा है। मैं बता रहा था बेटा फिजिकल एग्जामिनेशन अगर हम करेंगे किसी व्यक्ति को जिसको न्यूमोथोरेक्स है तो उसके अंदर हम इन चीज़ों को ज्ञात कर सकते हैं या इन चीज़ों को देख सकते हैं, और ये चीज़ें आपको एग्जाम के अंदर फिजिकल एग्जामिनेशन के दौरान पूछी जा सकती है। तो ये सब आप ध्यान में रखिएगा। नेक्स्ट प्रश्न है आपका स्क्रीन पे, आप इसको देखें, पढ़ें और इसका आंसर दीजिए। क्या एग्जैक्टली ये प्रश्न है? बहुत इजी प्रश्न है, आप इसको पढ़ें और इसका आंसर दीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका स्क्रीन पे। महादेव जी आप लगे रहे हैं, पास हो जाएंगे, महाकाल की कृपा आप पे जमी हुई रहेगी।
अभी आप अगर आंसर लिख रहे हैं पर्टिकुलर तो आप ध्यान में रखिएगा कि करेक्ट आंसर क्या है और क्यों है। Ten year old has been diagnosed with acute post streptococcal glomerulonephritis, PSGN है किसी बच्चे को। The clinical finding were proteinuria, proteinuria है, मॉडरेट एलिवेटेड ब्लड प्रेशर है, पेरी ऑर्बिटल एडिमा है। Which dietary plan is most appropriate? यहाँ पे बी और कुछ बच्चे ए, मैक्सिमम बच्चे बी आंसर दे रहे हैं, कुछ बच्चे ए बी आंसर दे रहे हैं और एक आध बच्चा सी भी आंसर दे रहा है। सबका कल्याण हो। अंजू, ओम प्रकाश, बहुत जल्दी आप पास हो जाएं। देखो बच्चों, बहुत बार क्वेश्चन है वो थोड़ा बहुत कंफ्यूजिंग होता है, लेकिन यहाँ पे जो आपको हमेशा याद रखना है कि जो एग्ज़ाम के अंदर आपको डेटा पूछा है उस डेटा के आधार पे ही आपको आंसर कर, करना है, पूरा नॉलेज वह अप्लाई नहीं करना है। इसने पूछा है कि which dietary is most appropriate for this client, और इसने फाइंडिंग में लिखा है proteinuria, moderate elevated blood pressure है, पेशेंट को पेरी ऑर्बिटल एडिमा है। आप जानते हैं कि साहब जब पेशेंट को पीएसजीएन होता है, पोस्ट स्ट्रेप्टोकोकल ग्लोमेरुलोनेफ्राइटिस, तो उसके अंदर आप देखोगे इन्फ्लामेशन होगा ग्लोमेरुलर एपेरेटस का, और ये जो इन्फ्लामेशन है उसका वजह से रीनल फंक्शन है वह पेशेंट के अंदर अफेक्ट होगा। और जब रीनल फिजियोलॉजी अफेक्ट होगी तो हमारे अंदर जो डाइट हम जनरली एडवोकेट करते हैं वह रीनल डाइट होती है। लेकिन यहाँ देखा जाए, देखो पेशेंट के अंदर सीधी सी बात है इन्फ्लामेशन है, और इन्फ्लामेशन के वजह से हम क्या देखते हैं तो आप देखोगे पेशेंट के अंदर ग्रॉस हेमेचुरिया होता है, आप देखते हैं प्रोटीन यूरिया होता है, पेशेंट के अंदर ब्लड प्रेशर बढ़ जाता है। ये सब बेसिक बातें हैं जो हम पेशेंट के अंदर देखते हैं। अब आपको डाइट पूछा है, क्या डाइट देंगे, तो आप क्या फ्लूइड इंटेक ज़्यादा करेंगे? ऑलरेडी मैं कह रहा हूँ साहब इसके अंदर वस्कुलर वॉल्यूम ज़्यादा है, इस व्यक्ति के अंदर ब्लड प्रेशर ज़्यादा है, है ना। जब वस्कुलर वॉल्यूम ज़्यादा होता है, ब्लड प्रेशर ज़्यादा होता है, तो आपको फ्लूइड इंटेक है उसको कम करना रहता है, इसलिए ऑप्शन सी जो है वह कलेक्ट कर इनकरेक्ट है। ऑप्शन सी गलत क्यों है? तो बहुत सिंपल सा बात है कि साहब पीएसजीएन वाले बच्चे को अगर हम देखें तो जो फाइंडिंग्स होती है, अगर आप उनको देखें तो एक फाइंडिंग होती है जिसमें हम बोलते हैं कि साहब पेशेंट में ग्रॉस हेमेचुरिया होता है।
इसके अलावा पेशेंट के अंदर mild to moderate proteinuria होता है। हम देखते हैं सब प्रोटीन यूरिया के अलावा पेशेंट के अंदर ब्लड प्रेशर जो है वह बढ़ सकता है। ये मेन इश्यूज हैं जो हम देखते हैं पीएसजीएन के अंदर। यहाँ पे ऑलरेडी मैंने कहा कि साहब जीएफआर अफेक्ट है तो उस पेशेंट के अंदर हम क्या करेंगे, फ्लूइड इंटेक है उसको उल्टा कम कर देंगे। तो इसलिए ऑप्शन सी जो है वह सही नहीं है, क्योंकि पेशेंट का ब्लड प्रेशर बढ़ा हुआ है तो आपको कोलेस्ट्रॉल भी नहीं देना है, तो आप इसको भी अवॉइड कर सकते हैं। अब बात आती है लो सोडियम और लो प्रोटीन, इन दोनों में क्या चॉइस करेंगे आप? तो लो प्रोटीन डाइट देंगे या लो सोडियम डाइट देंगे? आपको हमेशा याद रखना है बेटा, प्रोटीन लो तब देंगे जब पेशेंट के अंदर एजोथीमिया है। If it is mention somewhere कि पेशेंट इज हैविंग एजोथीमिया या पेशेंट के अंदर यूरेमिया है। अगर पेशेंट को एजोथीमिया है, पेशेंट को यूरेमिया है, ऐसी कंडीशन के अंदर आप पेशेंट के अंदर प्रोटीन को ज़्यादा दे सकते हैं। आप पेशेंट में mild to moderate protein intake को बढ़ा सकते हैं। याद रखिएगा, आप पेशेंट के अंदर हाई बायोलॉजिकल वैल्यू का प्रोटीन देते हैं। हाई बायोलॉजिकल वैल्यू का प्रोटीन देना है, लेकिन आपको ये याद रखना है कि ये हाई बायोलॉजिकल वैल्यू का प्रोटीन कब देंगे? ये तब देंगे जब पेशेंट में न तो एजोथीमिया है न यूरेमिया है। अगर इस पेशेंट के अंदर यहाँ मेंशन होता है कि साहब patient is having azotemia and uraemia, तो ऑप्शन ए भी करेक्ट हो सकता था। इसलिए हमने ऑप्शन ए को हटा दिया और ऑप्शन बी जो है वो करेक्ट इसीलिए बोला है क्योंकि already patient is having hypertension, hypervolaemia, तो यहाँ पे हम लो सोडियम डाइट पेशेंट को यूजुअली रिकमेंड करते हैं। तो ये चीज़ आपको ध्यान में होनी चाहिए और ये डाइटरी इंटेक है जनरली एडवाइस किया जाता है किसी बच्चे को जिसको पीएसजीएन है। तो पोस्ट स्ट्रेप्टोकोकल ग्लोमेरुलोनेफ्राइटिस बच्चे, जहाँ पे हम देखते हैं group A beta haemolytic streptococci के इन्फेक्शन के बाद पेशेंट के अंदर किडनी जो है वह प्रभावित हो जाती है। आप देखते हैं बीटा हेमोलाइटिक स्ट्रेप्टोकोकाई ये ग्राम पॉजिटिव ऑर्गेनिज्म है जो ग्रुप ए से बिलोंग करता है। इसके अंदर नेफ्रोजेनिक स्ट्रेन होती है। हम एम प्रोटीन वायरुलेंस की बात करते हैं। जो भी है आप साहब देखेंगे एंटीजन एंटीबॉडी रिएक्शन और उसका आउटकम होगा पेशेंट के अंदर involvement of respiratory system, involvement of renal system. और वहाँ पे क्या होना है साहब, इन्फ्लामेशन होना है, इंजरी होना है, डिस्ट्रक्शन होना है, ग्लोमेरुलोनेफ्राइटिस होना है। ये एक प्रकार का नेफ्रेटिक सिंड्रोम है। ऐसे के अंदर आपको याद रखना है जब पेशेंट अक्यूट कंडीशन के अंदर आया है तो फ्लूइड इंटेक जो होता है उसको हम कम कर देते हैं, सोडियम के इंटेक को कम कर देते हैं, कोलेस्ट्रॉल के इंटेक को कम कर देते हैं, कार्बोहाइड्रेट और आप नॉर्मल सिंपल शुगर बढ़ा सकते हैं। ये चीज़ आपको ध्यान में रखनी है।
आपको याद रखना है अगर पेशेंट के अंदर एजोथीमिया और यूरेमिया है तो प्रोटीन कम देना है। अगर आपको लग रहा है कि रीनल बर्डन नहीं है तो आप मॉडरेट प्रोटीन पेशेंट में देते हैं जो कि हाई बायोलॉजिकल वैल्यू का होना चाहिए। तो ठीक है बच्चे, ये बेसिक बात है जो आपको ध्यान में होनी चाहिए। बाकी बच्चे जो लिख रहे हैं वो मेरे मेरे नॉलेज से भी ज़्यादा है। कोई बता रहा है कि टाइप थर्ड हाइपर सेंसिटिविटी होती है, कोई ये भी बता रहा है कि साहब पेशेंट के अंदर लंपी बम्पी अपीरियंस होता है, स्टेरी स्काई अपीरियंस होता है, एसो टाइटर का बात भी बोल दो बेटा। तो ये सब बातें हैं। कोला कलर का यूरिन स्पेसिफिक ग्रेविटी का क्या होगा, आपका एएसओ टाइटर, सब बातें जो है वो आपको ध्यान में होनी चाहिए, है ना। तो ये बेसिक बातें हैं जो आप पढ़ते हैं। तो ठीक है, जब भी आएगा नेफ्रेटिक नेफ्रोटिक तो हम उसको फर्दर और इवेल्युएट कर सकते हैं। यहाँ पे जो करेक्ट आंसर लग रहा है वह बी है और आप शाबाशी के पात्र हैं। आप शाबाश, आपने ज़्यादातर बच्चों ने जो आंसर दिया है वो बहुत अच्छे से दिया है। तो ठीक है बच्चे, गीता जी भी आ गई हैं, अब पढ़ाई अपन चालू करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका स्क्रीन पे, आप उसको देखें और आप उसका आंसर बताइए। नेक्स्ट क्वेश्चन जो कि स्क्रीन पे है, आप उसको देखें और आप उसका आंसर बताइए। देखो, लाइट माइक्रोस्कोप होता है, इलेक्ट्रॉनिक माइक्रोस्कोप होता है, इम्यूनोफ्लोरेसेंस स्टडी होती है, यूरिन के एग्जामिनेशन पूछ सकते हैं, ब्लड के एग्जामिनेशन पूछ सकते हैं, आप इसको ध्यान रखिएगा। <clears throat> डाइवर्टिकुलोसिस का प्रश्न है। रॉन्ग हो जाए कोई कोई गड़ कोई डरने जैसी बात नहीं है। A male client has history of diverticulosis. He has question about the food that he should eat. His nurse give him following information. उसको कौन सा खाना खाना चाहिए डाइवर्टिकुलोसिस वाले को, ये प्रश्न है। बहुत इजी है बेटा। डाइवर्टिकुलोसिस, डाइवर्टिकुलोसिस क्या है, कहाँ होता है, क्या कारण है और क्या इंस्ट्रक्शन दिए जाते हैं।
याद रखिएगा डाइवर्टिकुलोसिस जब होगा तो उसके अगर हम कॉजेस की बात करें, चलो पहले हम प्रश्न ही देख लेते हैं, उसके बाद चर्चा करेंगे। बी आंसर है, ए बी आंसर बता रहे हैं, लो रेजिडुअल डाइट लेनी है। जो बी बता रहे हैं उन देवताओं को बोलता हूं, अगर आप लो रेजिडुअल डाइट उस पेशेंट को एडवाइस करेंगे तो लो रेजिडुअल डाइट का वजह से पेशेंट को हो जाएगा कॉन्स्टिपेशन, और कॉन्स्टिपेशन होगा तो वो और जोर लगाएगा, और और जोर लगाएगा तो उस पेशेंट के अंदर और डाइवर्टिकुलाइटिस होने की संभावना बढ़ जाएगी। तो बी ऑप्शन जिन मेजोरिटी ऑफ बच्चों ने बताया वह तो गलत है। बी क्यों गलत है? क्योंकि आपको याद रखना है बेटा लो रेजिडुअल डाइट का वजह से कॉन्स्टिपेशन होगा, कॉन्स्टिपेशन होगा तो ट्रैफिक बढ़ेगा, आपका कोलोन के अंदर दबाव पड़ेगा, कहीं ना कहीं पेशेंट के अंदर जब ल्यूमन के अंदर दबाव बढ़ता है तो पेशेंट के अंदर पाउच बढ़ने की संभावनाएं बढ़ जाती हैं, इसलिए बी ऑप्शन गलत है। बी गलत होते ही ए सही हो जाता है। ये आपको मालूम है कि बी अगर गलत है तो बी का एकदम कॉन्ट्राडिक्टरी आंसर कौन सा ए है, तो ए करेक्ट हो गया, सही आंसर इसका ए है। हम सलाह देते हैं उस पेशेंट को कि उसको हाई फाइबर डाइट लेनी चाहिए, और जब आप हाई फाइबर डाइट लेंगे बच्चे, A is correct answer, high fibre diet हम लेते हैं तो पेशेंट को कॉन्स्टिपेशन नहीं होगा, और जब पेशेंट को कॉन्स्टिपेशन नहीं होगा तो व्यक्ति के अंदर डायवर्टिकुलोसिस की संभावना कम हो जाएगी। बाकी हम ड्रिंक लिमिट करने की बात करते हैं, he should drink minimal amount of fluid, ये तो एकदम इलॉजिकल है। मैंने बोला कि साहब अगर आप अच्छे से हाइड्रेट रहोगे तो आपके जो डिस्चार्ज होंगे, आपके जो डिस्चार्ज होंगे वो भी क्या होंगे, वेल हाइड्रेटेड होंगे, तो इजीली एवैक्यूएट हो जाएंगे, तो पानी तो और ज़्यादा पीना है। उल्टा यहाँ पे कम लिखा है तो ये भी गलत है। और he does not need to make any modification, ये यूजलेस बात है। जब ऑलरेडी ऊपर प्रश्न में बोला है कि मॉडिफिकेशन रिक्वायर्ड है और आप कह रहे हो मॉडिफिकेशन नहीं करना है, तो ये भी गलत बात है। तो बड़ा सिंपल सा बात है कि आंसर जो है वो करेक्ट है ए, कि हम पेशेंट के अंदर हाई फाइबर डाइट जो है वह रिकमेंड करते हैं एक पेशेंट को जिसको डाइवर्टिकुलोसिस है। तो डाइवर्टिकुलोसिस क्या होता है बेटा, जो हमारा कोलोन होता है उस कोलोन का आउट पाउच बन जाए, तो ये जो आउट पाउचिंग हो गई है कोलोन की, उस आउट पाउचिंग वाली घटना को हम डाइवर्टिकुलोसिस बोलते हैं। और अगर उसके अंदर इन्फ्लामेशन हो जाता है तो ये जो इन्फ्लामेशन हुआ है उसको हम डाइवर्टिकुलाइटिस बोलते हैं।
तो what you mean by diverticulosis, imagine करो कि साहब ये कोलोन है और ये जो कोलोन है अगर वह ऐसा कोई आउट पाउच बना दे तो ये जो घटना घटित हुई है उसको हम डाइवर्टिकुलोसिस बोलते हैं। और उसके अंदर अगर इन्फ्लामेशन हो जाए तो उसको हम डाइवर्टिकुलाइटिस बोलते हैं। अब इन्फ्लामेशन होगा तो क्या होगा साहब, इन्फ्लामेशन होगा तो परफोरेशन भी हो सकता है, पेशेंट के अंदर पेरिटोनाइटिस भी हो सकता है। तो ये सब आउटकम देखे जा सकते हैं किसी व्यक्ति को जिसको डाइवर्टिकुलोसिस या डाइवर्टिकुलाइटिस है, है ना। ये जनरली हम देखते हैं। कहाँ होता है तो बेटा होने को तो कहीं पे भी हो सकता है, लेकिन हम जब कोलोन की बात करते हैं तो जो सिग्मोइड हम देखते हैं साहब, जो सिग्मोइड कोलोन है, आप देखते हो असेंडिंग, डिसेंडिंग, ट्रांसफर और सिग्मोइड, ये जो सिग्मोइड वाला एरिया है वह मोस्ट कॉमन अफेक्ट होता है जहां पे हम डाइवर्टिकुलोसिस देखते हैं इंडिविजुअल के अंदर। ये क्यों मोस्ट कॉमन अफेक्ट होता है तो आप बोलना बॉस ये मोस्ट कॉमन साइट इसलिए है क्योंकि हम देखते हैं कि सिग्मोइड कोलोन जो है, जैसे आप देख रहे हो ये असेंडिंग, ये डिसे, ये ट्रांसवर्स, ये डिसेंडिंग और ये सिग्मोइड। तो सिग्मोइड एक तो सब ऑब्लिकली प्लेस्ड है और दूसरा इंपॉर्टेंट बात यह है कि इसका जो डायमीटर है वो रिलेटिवली कम है। तीसरा इंपॉर्टेंट बात यह है कि साहब यहाँ पे जब स्टूल जो होता है वो वेल फॉर्म हो जाता है तो ऑटोमेटिक दबाव बढ़ जाता है। तो कुल मिला के ये सब चीज़ें जो है वह इन संभावनाओं को बढ़ाती है। तो याद रखना सिग्मोइड कोलोन जो है वो मोस्ट कॉमन हम देखते हैं प्रभावित मिलता है। आपको पूछे कि क्या रिस्क फैक्टर हैं डाइवर्टिकुलोसिस के, तो याद रखना पहला इंपॉर्टेंट रिस्क फैक्टर है डाइट। वह व्यक्ति जो कि लो रेजिडुअल डाइट ले रहे हैं, लो रेजिडुअल डाइट, उन इंडिविजुअल के अंदर हम देखते हैं डाइवर्टिकुलोसिस होता है। इसका मतलब लो फाइबर डाइट, जो व्यक्ति लो फाइबर डाइट ले रहे हैं उनके अंदर हम देखते हैं डाइवर्टिकुलोसिस होता है। इसके अलावा आप देखते हैं साहब हम अगर ज़्यादा ओबेस हैं, अगर ज़्यादा पेशेंट के अंदर कॉन्स्टिपेशन रहता है, इंडिविजुअल है उस वो एडवांस एज का इंडिविजुअल है, एल्डर इंडिविजुअल है, कोई व्यक्ति फिजिकल एक्टिविटी को कम करता है, तो उन इंडिविजुअल के अंदर हम देखते हैं डाइवर्टिकुलोसिस की संभावना ज़्यादा है। और सॉल्यूशन क्या है बॉस? सॉल्यूशन ये है, डाइट है वो आप हाई फाइबर डाइट लें, हाई फाइबर डाइट लें, आप ज़्यादा मात्रा में पानी पिएं, आप, आप मॉडरेट, माइल्ड टू मॉडरेट है, आप मोबिलिटी को मेंटेन करें, ज़रूरत पड़े तो आप स्टूल सॉफ्टनर ले सकते हैं। ये सभी सॉल्यूशन हैं जो किए जा सकते हैं। तो ये चीज़ें आपको ध्यान में होनी चाहिए। किसके रिगार्डिंग बच्चे? डाइवर्टिकुलोसिस के रिगार्डिंग। पूछा जाए क्या रिस्क फैक्टर देखे जाते हैं तो डाइट को याद रखना है, ओबेस इंडिविजुअल, इसके अलावा ओबेसिटी, अब डाइट के साथ कॉन्स्टिपेशन को लिंक किया जा सकता है, उम्र दराज लोगों में होता है, ये सब बातें हैं जो यहाँ पे इन चीज़ों को प्रॉन करती हैं, तो ये आपको ध्यान में होना चाहिए। और सॉल्यूशन क्या है? सॉल्यूशन अभी के लिए जब तक वह इन्फ्लामेटरी नहीं है, कोई कॉम्प्लिकेशन नहीं है, तो छोटे मोटे डाइटरी मॉडिफिकेशन से आप चेंज कर सकते हैं। जो चीज़ है वह हो गई है, लेकिन हाँ उसकी कॉम्प्लिकेशन को कम कर सकते हैं। हाई फाइबर डाइट लेना है, तीन लीटर पानी पीना है, मोबिलिटी को मेंटेन करना है, कॉन्स्टिपेशन से बच के रहना है। बाकी आप देखते हैं पेशेंट के अंदर लू स्टूल सॉफ्टनर दिए जा सकते हैं, तो ये आपको ध्यान में रखना चाहिए। तो ठीक है, जिन बच्चों ने आंसर ए दिया था वह एक बार फिर बधाई के पात्र है इसी क्लास में। ऑन्कोलॉजी, भाई एक बात बताऊं, सूर्यपुत्र कर्ण, ऑन्कोलॉजी का क्लास ऑलरेडी यूट्यूब पे है बेटा, उसको देख लेना, उसके अंदर पूरा ऑन्कोलॉजी लगभग करा दिया है। अब आपको सर्च करना पड़ेगा। जो क्लासें पहले से अवेलेबल है आप उनको देखिए, उसके अंदर ऑन्कोलॉजी हेड टू टो मैंने एक्सप्लेन कर रखा है, अलग-अलग कैंसर और जनरल कैंसर के बारे में भी। मीनवाइल अगर इसमें प्रश्न आते हैं तो उसको थोड़ा एक्सपांड कर लेंगे, ये मैं आश्वस्त करता हूँ आपको। नेक्स्ट प्रश्न स्क्रीन पे पड़े, आप उसका आंसर दीजिए। दशरथ गुज्जर, क्या Zenker is most common? Traction but Zenker is most common. अरे इसोफेगस को छोड़ यार, इधर बात हो रही है, कहाँ इनलेट में पड़ा है तो। नेक्स्ट क्वेश्चन है स्क्रीन पे बेटा, इसको देखें, इसका आंसर दीजिए आप। मैं इसको बर्न्स का तो ऑलरेडी हम डिस्कस कर चुके हैं बर्न्स के बारे में कि हम क्या फार्मूला यूज़ करते हैं, कौन-कौन से फार्मूला अवेलेबल है, फर्स्ट एट आवर्स में क्या देना है, अगले सोलह घंटों में क्या देना है, ऑप्टिमम फ्लूइड रिससिटेशन हुआ है वो आपको कैसे मालूम पड़ा। क्या क्वेश्चन पूछ रहा है, the nurse is evaluating effectiveness of fluid resuscitation, कौन सा चीज इसको इंडिकेट करता है? सीधी बात है कि आपने पानी, आपका शरीर में पानी का स्तर अच्छे से है। The nurse is evaluating the effectiveness of fluid resuscitation.
द इफेक्टिव, हाँ जी ठीक है, सी आंसर दे रहे हैं बच्चे ज़्यादातर। Which of the following indicate effective fluid balance? Balance पूछ रहा है। ऑप्शन ए, ऑप्शन ए जो है वो बोलता है कि हमने फ्लूइड एडमिनिस्ट्रेट किया तो उसका जो वेट है वह इतने पाउंड से बढ़ के इतना हो गया। अगर बेटा पानी पीने से वेट बढ़ जाता है तो ये ओवर हाइड्रेशन को शो करता है, ये फ्लूइड बैलेंस को शो नहीं करता। ये तो बोल रहा है कि हमारा भाई शायद ओवर हाइड्रेट हो गया, इसलिए ऑप्शन ए जो है वो गलत हो गया। His urine output is equal to total fluid intake, जितना पिया है उतना ही आ गया है, जितना पिया है उतना ही आ गया है। यूरिन आउटपुट जो है वह 35 एम एल पर आवर से ज़्यादा है फ्रॉम लास्ट 12 आवर। ये बोलता है कि सब जितना पिया उतना पानी आ गया, क्या ये फ्लूइड वॉल्यूम के बैलेंस को बताता है? आपने कम पिया है तो कम आएगा। तो ये बात, इस चीज़ को इतनी अच्छे से हम इफेक्टिव फ्लूइड बैलेंस को जस्टिफाई नहीं कर पाएँगे। बीपी कम है तो ये भी गलत है, ब्लड प्रेशर जो है वह ये कम है, ये तो पेशेंट के अंदर बता रहा है कि सब इस इंडिविजुअल के अंदर, इस इंडिविजुअल के अंदर ब्लड प्रेशर कम है, ये तो वस्कुलर वॉल्यूम कम को बता रहा है, इसका मतलब ये तो एक प्रकार से डिहाइड्रेशन को सजेस्ट कर रहा है। ए तो ओवर हाइड्रेशन हो गया, डी तो डिहाइड्रेशन हो गया। अब ऑप्शन बचते हैं दो। दो ऑप्शन में बोलता है कि has urine output has been more than 35 M L per hour from last 12 hours. बेटा एक पेशेंट के अंदर यूरिन आउटपुट है वो 35 एम एल पर आवर से ज़्यादा है और ऐसा लास्ट के 12 घंटे से बना हुआ है, तो ये पेशेंट को बोल रहा है कि यूरिन आउटपुट जो है वह पेशेंट के अंदर हाइड्रेशन को शो कर रहा है कि व्यक्ति तभी अच्छे से यूरिन प्रोड्यूस कर पा रहा है जब व्यक्ति वेल हाइड्रेट है और जो प्रोड्यूस कर रहा है वह भी नॉर्मल है। इसका मतलब ऑप्शन सी जो है वह ऑप्शन बी के कंपैरिजन में एक तार्किक आउटकम को सजेस्ट करता है, मतलब वो और ज़्यादा अच्छे से इस चीज़ को जस्टिफाई कर रहा है। तो ऑप्शन सी जो है वो बी के कंपैरिजन में ठीक है, क्योंकि ये, ये बता रहा है कि लास्ट के 12 घंटे से पेशेंट का पेशाब है वो एकदम नॉर्मल आ रहा है और इस चीज़ को हम देख रहे हैं। इसका मतलब ये है कि पेशेंट है वह वेल हाइड्रेट है और उसके अंदर फ्लूइड का बैलेंस है वह ऑप्टिमम है। तो ये एक बेसिक सा प्रश्न था जो बीच में आ गया, तो उसको भी हमको बताना चाहिए, तो हमको ये ध्यान में होना चाहिए। नेक्स्ट प्रश्न आपका स्क्रीन पे है, आप इसको देखें बच्चे और इसका आंसर बताइए। आपको क्या लगता है इसका क्या आंसर है?
नेक्स्ट क्वेश्चन आपका स्क्रीन पे। A female client decide, a female client decide on hemodialysis. She has internal vascular access device placed. To ensure the patency of device, the nurse must. Patient को डायलिसिस करना है, उसके अंदर इंटरनल वस्कुलर एक्सेस बना हुआ है और हमको उसका पेटेंसी देखना है, इंटरनल वस्कुलर एक्सेस का पेटेंसी देखना है, तो हमें क्या ध्यान होना चाहिए, हम क्या करेंगे, क्या आंसर आपको लगता है पेटेंसी देखने के लिए? पेटेंसी का मतलब ये है कि आपने जो आर्टरियोवेनस चैनल बनाया है, क्या वह चैनल खुला हुआ है, वह आपको देखना है। तो पेटेंसी देखने के लिए assess the site for leakage of blood and fluid. पहले आपको मालूम होना चाहिए बच्चे, पेटेंसी की बात यह है कि जब हम डायलिसिस करना चाहते हैं तो डायलिसिस करने के लिए हमको एक्सेस बनाने होते हैं हीमोडायलिसिस के लिए, और ये जो एक्सेस होते हैं वह एक्सटर्नल होते हैं, और दूसरी बात है ये जो एक्सेस होते हैं वह इंटरनल होते हैं, एक्सटर्नल और इंटरनल। जो इंटरनल एक्सेस होते हैं उसमें होता है इंटरनल आर्टरियोवेनस फेस्टुला, एक एक्सेस होता है जिसको बोलते हैं इंटरनल आर्टरियोवेनस फेस्टुला, और दूसरा होता है जिसको हम बोलते हैं इंटरनल आर्टरियोवेनस ग्राफ्ट बोलते हैं, इंटरनल आर्टरियोवेनस ग्राफ्ट और इंटरनल आर्टरियोवेनस फेस्टुला, ये दोनों तो अंदर क्रिएट किए जाते हैं स्किन के नीचे, इसलिए इसको हम इंटरनल बोलते हैं। और एक्सटर्नल एक्सेस होता है एक तो प्लेसमेंट ऑफ कैथेटर, आप क्या करते हैं साहब, कैथेटर को प्लेस करते हैं, और दूसरा आपका एक्सेस होता है वह होता है एक्सटर्नल आर्टरियोवेनस शंट। आप एक आर्टरी को वेन के साथ जोड़ देते हैं किसी एक्सटर्नल शंट के द्वारा, तो उसको हम एक्सटर्नल आर्टरियोवेनस शंट बोलते हैं।
है ना। अब ये ये बोलता है कि अगर आपने इंटरनल एक्सेस बनाया है जैसे फेस्टुला या ग्राफ्ट, तो आपको कैसे मालूम पड़ा कि वह जो आपने एक्सेस बनाया हुआ है वह एक्सेस पेटेंट है या नहीं है। तो पेटेंसी आपको कैसे मालूम पड़ेगी? इमेजिन करो वो अंदर है तो आपको कैसे मालूम पड़ेगा? क्या आपको यहाँ से ब्लड लीक हो रहा है, उससे साइड से अगर ब्लड लीक हो रहा है तो क्या ये पेटेंसी को बताता है? ये हाईली इलॉजिकल है। Assess the site for leakage of blood and fluid, सब ब्लड ये तो लीकेज बता रहा है, कौन खुद ही बता रहा है कि ये तो लीकेज बता रहा है। Auscultate the site for bruit, ऐसा है कि बेटा जहाँ पे आपने एक्सेस बनाया, इमेजिन करो कि ये फोर, फोर आर्म पे आपने फेस्टुला बनाया है, तो आप स्टेथोस्कोप इसके ऊपर रखते हैं। देखो एक तो आप टच करके मालूम कर सकते हैं, एक आप अस्कल्टेट करते हैं। तो याद रखना टच करते हैं तो हमें थ्रिल, थ्रिल फील होती है, हमें पल्सेटाइल फीलिंग आती है, पल्सेटाइल, हमें थ्रिल फील होता है। ये तो हम टच करते हैं तो मालूम पड़ता है, और अगर हम स्केलटेट करते हैं तो हमें ब्रूट साउंड सुनाई देता है। तो बी जो है वह करेक्ट आंसर है, बी एकदम सही आंसर है। ज़्यादातर बच्चों ने बी आंसर बताया है और वो एकदम सही इसलिए है क्योंकि बच्चों अगर इमेजिन करो कि आपने फेस्टुला या ग्राफ्ट बनाया है तो अगर आप उस एरिया को ऐसा टच करेंगे तो आपको पल्सेटाइल फीलिंग आएगा, आपको अंदर थ्रिल फील होगा। और उसके अलावा अगर आप उसको अस्कल्टेट करेंगे तो अस्कल्टेशन के दौरान आपको ब्रूट साउंड सुनाई देगा। ये दोनों चीज़ें बता रही है कि ब्लड जो है वह आर्टरी से वेन में अच्छे से फ्लश हो रहा है और हमारा इंटरनल डिवाइस जो हमने क्रिएट कर रखा है वह पेटेंट है। क्योंकि थोड़ा इमेजिन करो अगर उसके अंदर ब्लॉक हो जाता, थ्रोम्बस हो जाता, तो आपको थ्रिल भी नहीं फील होता और आपको ब्रूट साउंड भी नहीं सुनाई देती। तो आपको याद रखना है बी जो है वो एकदम करेक्ट आंसर है। बाकी ब्रूजिंग होना, हेमेटोमा होना, सब ये ब्रूज हो जाए ये इंजरी को सजेस्ट कर रहा है। हेमेटोमा है वो ब्लड के अकुमुलेशन को सजेस्ट कर रहा है, ये पेटेंसी नहीं बता रहा। Inspect the site for colour, warmth and sensation, ये, ये inspect the site for colour, warmth and sensation. Even ये अगर आप देखते हो तो ये आगे एक कॉम्प्लिकेशन होती है जिसको हम आर्टीरियल स्टील सिंड्रोम बोलते हैं। उस आर्टीरियल स्टील सिंड्रोम के लिए आप जनरली क्या करते हैं, जहाँ पे आपने क्रिएशन करा है उसके आगे के कलर को, वामती को और सेंसेशन को हम असेस करते हैं। तो ये तीनों के तीनों इलॉजिकल है। पेटेंसी के लिए तो आपको यही करना है और बी जो है वही बताता है कि हमारा जो क्रिएटेड एक्सेस है वह पेटेंट है या नहीं है। तो यहाँ पे जो करेक्ट आंसर है बच्चों वह मैं बता रहा हूँ, वह करेक्ट आंसर है ऑप्शन बी, जो आपके जहन में होना चाहिए।
है ना। तो मैं आपको बता देता हूँ कुछ बेसिक बातें जो बड़ी कॉमन सी हैं, जो पूछी जाती है। तो पहला महत्वपूर्ण बिंदु यही है कि हम जब हीमोडायलिसिस करना चाहते हैं तो बेटा हम हीमोडायलिसिस करने के लिए हमको ब्लड को निकालना है और ब्लड को चढ़ाना है, तो उसके लिए हम एक्सेस बनाते हैं। और ये जो एक्सेस होते हैं वह हो सकते हैं एक तो एक्सटर्नल एक्सेस और दूसरा हो सकता है इंटरनल एक्सेस। एक्सटर्नल एक्सेस होता है एक तो बॉस प्लेसमेंट ऑफ कैथेटर, जैसे आपने क्या करा, आपने फिमोरल आर्टरी में कैथेटर लगा दिया, आपने बड़ी कोई भी वेसल से उसके अंदर कैथेटर को प्लेस कर दिया, आपने सबक्लेवियन वेन को यूज़ कर लिया। अगर आपने उसके अंदर कैथेटर को प्लेस किया तो ये एक एक्सेस हो सकता है और दूसरा एक्सेस हो सकता है आप किसी आर्टरी को वेन के साथ जोड़ते हैं किसी एक्सटर्नल शंट से, तो ये भी आपका एक्सटर्नल एक प्रकार का एक्सेस हो गया। और दो एक्सेस मैंने लिखे जो इंटरनल है, एक तो इंटरनल आर्टरियोवेनस फेस्टुला, जहाँ पे किसी आर्टरी को वेन के साथ जोड़ देते हैं सीधा और कम्युनिकेट करके आप बना लेते हैं, जिसको हम आर्टरियोवेनस फेस्टुला बोलते हैं। और आर्टरी को वेन के साथ जोड़ने के लिए किसी डिवाइस को हम यूज़ करते हैं जो कि इंटरनली प्लेस्ड है, कोई ग्राफ्ट आप यूज़ कर रहे हो तो इसको हम इंटरनल आर्टरियोवेनस ग्राफ्ट बोलते हैं। तो ये दोनों तो इंटरनल है और ये दोनों एक्सटर्नल है। अगर आपको इसके बारे में पूछे कि फ़ायदे नुकसान क्या हैं, तो आपको याद रखना है बच्चों की जो एक्सटर्नल एक्सेस आपने बनाया है उसको तो आप इमीडिएट यूज़ कर सकते हैं। अगर आपको पूछे कि इमीडिएट यूज़ करना है, एक पेशेंट को तुरंत डायलिसिस करना है, मैं जो पढ़ा रहा हूँ उसको आप सुनिएगा, अनिवार्य नहीं है कि मैं चीज़ों को लिखूं और यही प्रश्न आपके एग्जाम में आए। ज़्यादातर जो वही प्रश्न आते हैं जो टीचर बोलता है, जो पढ़ाता है उससे ज़्यादा। तो यहाँ पे अगर हम देखें साहब, तो अगर मैं पूछूं साहब कि हमें किसी व्यक्ति के अंदर तुरंत डायलिसिस करना है तो कौन सा एक्सेस होगा, तो तुरंत करना है तो आप इधर कैथेटर या शंट के द्वारा कर सकते हैं। लेकिन अगर मैं चाहूँ साहब इलेक्टिव डायलिसिस, हमें डायलिसिस है वह तुरंत नहीं करना है लेकिन हमको लंबे समय तक करना है, तो उसके लिए हम फेस्टुला को और ग्राफ्ट को बनाते हैं। फेस्टुला को हम जनरली छः वीक के बाद आपने बनाया है उसके छः वीक के बाद आप इसको यूज़ कर सकते हैं। और ग्राफ्ट जो होता है उसको दो से तीन वीक के उपरांत आप इसको यूज़ कर सकते हैं, किसको, ग्राफ्ट को। इसका मतलब ये दोनों इमीडिएट यूज़ नहीं होते, ये दोनों इलेक्टिव कंडीशन में यूज़ होते हैं। तो आपको सिंपल प्रश्न पूछे कि साहब एक पेशेंट को हीमोडायलिसिस करना है, पेशेंट है वह प्लान तरीके से होना है, इलेक्टिव सिनेरियो में होना है, तो उसके लिए तो बेटा आप फेस्टुला को या ग्राफ्ट को यूज़ करेंगे। और मोस्ट कॉमन जो एक्सेस बनाते हैं हम फ्यूचर के लिए वो फेस्टुला होता है, क्योंकि फेस्टुला है वो लंबे समय तक चलता है। तो एक्सटर्नल हो गया और इंटरनल हो गया, है ना। अब बात आती है सब फेस्टुला के बारे में। जो फेस्टुला हम बनाते हैं जिसको हमारे लिए शब्द यूज होता है सिमेनोब्रेसिया, आप याद रखना बेटा सिमेनोब्रेसिया फेस्टुला जनरली बनाया जाता है।
सिमेनोब्रेसिया फेस्टुला। जनरली हम क्या करते हैं, जैसे कोई आर्टरी है उस आर्टरी को वेन के साथ अनास्टोमोसिस कर लेते हैं। इमेजिन करो ये आर्टरी है, इसको रेड में ही बनाते हैं, ये आर्टरी है और ये समझो कि साहब ये वेन है। तो हम क्या करते हैं, इन दोनों को जोड़ देते हैं। इन दोनों को जोड़ देते हैं तो एक कॉमन कम्युनिकेशन ऐसा बन जाएगा। ये जो बना है इसको हम बोलते हैं साहब आर्टरियो वेनस फेस्टुला बोलते हैं। जो फेस्टुला यूज होता है वो कौन सा होता है, सेमेनोब्रेसिया फेस्टुला। ये आपको याद रखना है। जनरली आपको पूछे फेस्टुला कहाँ बनाया जाता है तो आप बोलेंगे साहब नॉन डोमिनेंट जो हैंड होता है। याद रखना फेस्टुला जो होते हैं वो ज़्यादातर नॉन डोमिनेंट हैंड जो होता है, नॉन डोमिनेंट नॉन डोमिनेंट हैंड जो है वहाँ पे जनरली हम क्या करते हैं बच्चों, फेस्टुला बनाते हैं। जो फेस्टुला होता है उसका जो डायामीटर है सिक्स एम एम बिनत स्किन रहता है, सिक्स एम एम बिनत स्किन रहता है। जनरली याद रखना सिक्स एम एम का ही डायामीटर होता है फेस्टुला का, और सिक्स वीक इसको हील होने में लगते हैं। सिक्स वीक इसको क्या होने में लगते हैं, हील और मैच्योर होने में लगते हैं। ये आपको ध्यान में रखना है। जो फेस्टुला हम बनाते हैं वो होता है एक तो रेडियोसिफेलिक, रेडियोसिफेलिक, रेडियो और सिफेलिक को जोड़ते हैं, ब्रेकियोसिफेलिक आप कर सकते हैं, ब्रेकियोसिफेलिक, ब्रेकियोबेसिलिक को जोड़ सकते हैं, ब्रेकियोबेसिलिक। ये फेस्टुला हम जनरली बनाते हैं। और फेस्टुला के साथ आपको क्या डू एंड डोंट्स याद रखने हैं ये भी हम देख लेते हैं बॉस। डू एंड डोंट्स क्या है। जहां पे आपने फेस्टुला बनाया है उस एक्सट्रीमिटीज में आपको बीपी नहीं लेना है, आपको आईवी लाइन नहीं लेनी है, आपको शुगर का टेस्ट नहीं करना है। याद रखिएगा जिस एरिया के अंदर फेस्टुला बनाया हुआ है वहां पे क्या नहीं करना है, वहां पे ब्लड प्रेशर आपको नहीं लेना है, वहां पे आप शुगर का टेस्ट नहीं करेंगे, वहां पे आप आईवी लाइन नहीं लेंगे, और आप फेस्टुला को किसी और चीज़ के लिए यूज़ नहीं करेंगे। ऐसा मत समझना कि आपको कोई और आईवी लाइन नहीं मिली, आपने फेस्टुला के अंदर ही बड़ी वेन है यूँ करके आपने उसी के अंदर इंजेक्शन जो भी मेडिसिन था उसको इंजेक्ट कर दिया था, आप ऐसा नहीं करेंगे। याद रखना है फेस्टुला है वो ओनली डायलिसिस को परफॉर्म करने के लिए यूज़ किया जाना चाहिए।
आपको क्या नहीं करना है, आपको उस एक्सट्रीमिटी से शुगर टेस्ट नहीं करना है, आपको वहाँ पे आईवी लाइन प्लेस नहीं करना है, उधर की साइड पे आपको बीपी नहीं लेना है, वहाँ पे जो फेस्टुला है उसको ओनली डायलिसिस के लिए यूज़ करना है, वह और अन्य किसी चीज़ के लिए आप यूज़ नहीं करेंगे। आप कब यूज़ करेंगे? जब फेस्टुला है जो मैच्योर हो जाता है उसके बाद आप यूज़ करेंगे। जब आप यूज़ करते हैं उसके पहले आपको पेटेंसी असेस करना रहता है, और पेटेंसी असेस करने के लिए आप क्या करते हैं, आप अस्कल्टेट करते हैं, जैसे अभी हमने पढ़ा था, आप पाल्पेट करते हैं। आप जब पाल्पेट करते हैं तो बेटा आप थ्रिल को फील करते हैं, और जब आप अस्कल्टेट करते हैं तो आप ब्रूट साउंड को सुनते हैं। तो अस्कल्टेशन के दौरान तो आपको याद रखना है कि हम क्या सुनते हैं फेस्टुला में, ब्रूट, एक फ्लश साउंड सुनाई देता है जो बताता है कि फेस्टुला है वो वेल पेटेंट है। और पाल्पेट करते हैं तो हमें क्या फील होता है, थ्रिल। थ्रिल फील होना भी उस चीज़ को जस्टिफाई करता है। आप जब फेस्टुला बनाते हैं तो आपको ये ध्यान में होना चाहिए कि जहां हमने इमेजिंग करो कि ये हमारा एक्सट्रीमिटीज़ है, ऐसा समझो कि एक्सट्रीमिटीज़ ऐसे ही है, ये उंगलियां है ना, और इमेजिंग करो कि यहाँ पे फेस्टुला बना रखा है, ये आपका वेन है और ये आर्टरी है, और आपने यहाँ पे क्या बना रखा है, फेस्टुला बना रखा है। तो हमको फेस्टुला के डिस्टल एरिया में, ये हो गया आपका फेस्टुला के डिस्टल एरिया, इस डिस्टल एरिया के अंदर न्यूरोवस्कुलर स्टेटस को ऑब्जर्व करना है। किसको स्टेटस को ऑब्जर्व करना है? Neurovascular status. आप हमेशा याद रखना बेटा, यहाँ पे जो ब्लड आर्टरी का आया है वो बहुत बार क्या होता है, जैसे मैं इमेजिन कर रहा हूँ, ये गुलाबी कलर से बता रहा हूँ, ये आर्टरी वाला ब्लड है वो वेन से ऐसा डाइवर्ट होके वापस चला जाता है। तो इस एरिया के अंदर, फेस्टुला के आगे वाले एरिया के अंदर जो आर्टीरियल सप्लाई है वो कॉम्प्रोमाइज़ हो जाती है। अगर ऐसा कोई कांड हो गया, उस न्यूरोवस्कुलर क्रिएशन का नाम है आर्टीरियल स्टील सिंड्रोम। आप इसको बोलते हैं आर्टीरियल स्टील सिंड्रोम। अगर आपको पूछे कि आर्टीरियल स्टील सिंड्रोम क्या है बच्चे, तो आपको ध्यान होना चाहिए। किसी के लिए ये रिवीजन है, किसी के लिए ये बर्डन है, और किसी के लिए न जाने क्या है, भगवान जाने क्या पढ़ा रहे हैं, ऐसा भी हो सकता है। ये सबके लिए अलग-अलग है। जैसे आप हो वैसी दुनिया है, और जैसा आप सोचते हो वही एग्जैक्टली है। आपको पूछे आर्टीरियल स्टील सिंड्रोम क्या है, बहुत बढ़िया बेटा, छः और सिक्स पी, सिक्स पी पहले भी हमने सुने, छः पी, पेल पालर है ना, इसलिए हमने देखा हमेशा हम कलर देखते हैं, मोशन देखते हैं, सेंसेशन देखते हैं, है ना, colour, motion, sensation, pulse, refill time, refill time को देखते हैं, ये सब हम देखते हैं।
तुम्हारा भगवान ताकतवर है या नहीं है वो डिपेंड करता है कि तुम ताकतवर हो या नहीं हो। सीधी सी बात है, अगर आप सही में समझना चाहते हैं तो ये समझने के लिए सही प्लेटफॉर्म है, और अगर आप विक्टिम बनना चाहते हो तो सेम टाइम ये भी बोल रहा हूँ, इससे ज़्यादा कहीं और जगह पे आप विक्टिम बनने वाले नहीं हो, यहाँ ही क्लीन बोल्ड हो जाने वाले हो, है ना। तो बेटा ये याद रखना चाहिए आपको कि हाँ कंपार्टमेंट में भी वही होता है, या न्यूरोवस्कुलर क्रिएशन है, इसलिए हम देखते हैं आर्टीरियल स्टील सिंड्रोम तो नहीं हुआ, पेटेंसी के लिए हम ये देखते हैं। तो ये सब बेसिक बातें हैं जो आपको इसके बारे में ध्यान होनी चाहिए। तो ठीक है बच्चे, मैंने ऐसे बोलना है कि ये नॉन डोमिनेंट हैंड में क्रिएट किया जाता है, आर्टरी को वेन से जोड़ा जाता है, छः वीक का समय लगता है, छः एम एम का होता है, सिमिनोब्रेसिया शब्द हम यूज़ करते हैं। और आपको ध्यान रखना है कि साहब मैच्योर होने में इतना समय है, ये नर्सिंग का रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ है, ये सभी बातें जो आपको इसके बारे में ध्यान होनी चाहिए। बाकी प्रश्न क्या था उसका आंसर मैं बता देता हूँ, उसका जो आंसर था वो बी था। अगर प्रश्न तक ही आप सीमित रहना चाहते हैं तो याद रखना बेटा इसका जो आंसर था वो बी था। ठीक है महाराज, नेक्स्ट प्रश्न आपका है, आप इसको पढ़ें, एक बार फिर से आप इसको पढ़ें, आप इसका आंसर दीजिए, करेक्ट आंसर क्या हो सकता है वो बताइए आप। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका स्क्रीन पे, सही है, पेल, पालर, पल्सलेसनेस, परस्थीशिया। तो आपको पूछा जाए तो पांच पी आप देखेंगे बेटा, कलर, सेंसेशन, मोशन, इन सब चीजों का। सॉल्यूशन बीएससी नर्सिंग तूने बहुत अच्छे से पढ़ाई की है बेटा, तू एकदम तत्पर रहना, बहुत इजीली आप पास हो जाओगे। आपके जो आंसर है उनको देख के ऐसा लगता है मेरे को कि मेरे से भी ज़्यादा आपको मालूम है। देखो बेटा इस प्रश्न को पढ़े, रिवीजन हो रही है। हाँ बेटा रिवीजन तो हो ही रहा है, रिवीजन करवाने के लिए आया हूँ, एटलीस्ट आप कॉन्फिडेंट फील करें। सबसे इंपॉर्टेंट बात यही है कि अभी इतना ज़्यादा तो चीज़ें आप याद नहीं तो नहीं रख पाएंगे, जो आपको याद है अगर आपने उसको अच्छे से उसी को आपने यूटिलाइज कर लिया उस नॉलेज को, तो आप एग्ज़ाम पास हो जाओगे। क्योंकि प्री आप लिख रहे हो और बहुत ईजी होएगा प्री, आप ध्यान रखिएगा, ये तो एक तरह से मेंस की तैयारी टाइप का काम हो रहा है। आइडियली तो इनको प्री के अंदर भी बेसिक सब्जेक्ट पूछनी चाहिए, भगवान जाने ये क्या पूछें। चलो इस पर हम चर्चा नहीं करते हैं। तो सॉल्यूशन भी फोर्थ ईयर का बच्चा है, देखो उसने बता दिया कि वो फोर्थ ईयर में है, इसका मतलब सॉल्यूशन बी जो है वो अभी इंट्रा यूट्राइन लाइफ में है बेटा। ये जैसे ही पैदा होगा ये वीर अभिमन्यु की तरह निकलेगा और सीधा चक्रव्यूह को ये भेदेगा। सोचो आप कि जो बच्चे पोस्ट टर्म हैं, जो बच्चे दो पाँच साल के हो गए, उनके साथ क्या होने वाला है, क्योंकि सॉल्यूशन बी अभी बता रहा है कि वो तो प्री इंट्रा यूट्राइन में है। बुरा मत मानना भाई।
है ना। सॉल्यूशन भी अभी आया ही नहीं है मार्केट में, अगर ये उतर गया मार्केट में तो भैया ये तहलका मचा देगा। इसलिए देखो आजकल बच्चे जो हैं वो एडवांस तैयारी कर रहे हैं, और हमें तो तब मालूम पड़ा कि हमने नर्सिंग किया जब गांव वालों ने मिल के बोला कि भैया तूने कुछ कोर्स कर रखा है, वह क्या है, सफ़ेद कपड़ों वाला, वह नर्सिंग है, ऐसा तब मालूम पड़ा। चलो ठीक है, इस पर हम बात करते हैं बाद में। A female client recently diagnosed with gastric cancer, she entered hospital, had total gastrectomy with esophagojejunostomy. Her post-operative recovery was uneventful. On conducting discharge teaching, हाँ जी, the nurse discussed change in bodily function and lifestyle change with her in order to prevent pernicious. अरे प्रश्न देखो, पूरा प्रस्तावना था बेटा। एक पेशेंट है जिसको गैस्ट्रिक कैंसर था, उसके अंदर बेटा हमने टोटल गैस्ट्रेक्टमी किया, फिर हमने ईसोफेगोजुजुनोस्टोमी कर दिया। इसका मतलब आपने स्टमक को तो हटा दिया। अभी बात है ये कि स्टमक को हटा दिया तो in order to prevent pernicious anaemia, आप जानते हैं ना कि ये एक कॉम्प्लिकेशन होती है, तो in order to prevent pernicious anaemia nurse किस चीज़ पे स्ट्रेस करेगी? पर्नीशियस एनीमिया हो गया है, अब अपन क्या करें यूं? ओमनीसेक्स है बेटा, ये इतना होशियार है कि ऑलरेडी डिसाइड करके आया एट्टी है ट्वेंटी है। देख अगर वो मेल है तो ट्वेंटी परसेंट, अगर वह फीमेल है तो एटी परसेंट, एट्टी परसेंट संभावना है। इतना एडवांस फीमेल नहीं सोचती, इतना एडवांस मेल सोचता है, तो सॉल्यूशन भी मेल है जहाँ तक मेरा नॉलेज। क्योंकि फीमेल होती तो अभी अन आ, कौन सी है, फीमेल अगर होती तो वो फीमेल अगर फोर्थ ईयर में होती मे बी, तो शायद वो अनुपमा देख रही होती, लेकिन ये बच्चा फोर्थ ईयर के अंदर इन एमसीक्यूज को पढ़ रहा है और मैं देख रहा हूँ ये रूटीन बेसिस पे आता है, ये लड़का ही है ज़रूर, क्योंकि उसको मालूम है कि आगे संभावना है एटी परसेंट तो अनफेवरेबल कंडीशन है, तो ये अभी से तैयारी कर रहा है। चलो ठीक है, मैं इधर आता हूँ, नहीं तो भूल गया मैं तो ऑनलाइन था, तो ऑनलाइन है, मैं तो कुछ ऑफलाइन जैसी बातें कर ली। In order to prevent pernicious anaemia हम क्या करेंगे? ठीक है भाई, अजमेर से है ये, ज़्यादा मत बताना, ये गांव तक पहुंच जाएंगे तेरे। In order to prevent pernicious anaemia क्या करेंगे? रिसीव मंथली ब्लड ट्रांसफ्यूजन। यार एक बात बताओ, किसी पेशेंट को पर्नीशियस एनीमिया है तो उसको ट्रीट करने के लिए आप हर, ये बड़ा इलॉजिकल सा आंसर है, ए ऑप्शन इसलिए गलत है कि आप मंथली ब्लड ट्रांसफ्यूजन करेंगे, नहीं साहब। Increase the amount of iron in her diet, ये किया जा सकता है, लेकिन यहाँ समझना है कि इस आदमी को पर्नीशियस एनीमिया क्यों है, क्योंकि टोटल गैस्ट्रेक्टमी है, इसलिए ऑप्शन बी भी गलत है।
आपको याद होना चाहिए, eat small quantity several time daily until she is able to tolerate food in moderate portion. यार खाना खाने से पर्निशियस एनीमिया थोड़ी सही होता है, स्मॉल खाओ, ज़्यादा खाओ, कम खाओ, इससे सही नहीं होता है। एक काम करो, कुछ गाड़ी लेके निकल ही जाओ अजमेर की तरफ बेटा, कर क्या रहे हो वैसे ही, है ना, ऑनलाइन पहुंचो भाई के पास। पढ़ाई के अलावा इनसे बात कर लो भाई साहब, इतने कमेंट्स आएंगे जिसकी हद नहीं। और पढ़ाई के दौरान अगर देखें तो ऐसा लगता है जैसे तीए या चौथे की बैठक में आके बैठे हैं। पढ़ाई के अलावा देखो इनका इंटरेस्ट, सी द लेवल, इतने क्रिएटिव आइडियाज ये रेंडर करते हैं यहाँ पे चैट बॉक्स में कि टीचर को पढ़ते पढ़ते आनंद आ जाता है। टीचर को भी अचानक लगने लगता है यार कितना अच्छा चल रहा है। चलो प्रश्न पे आते हैं। ऑप्शन ए बड़ा इलॉजिकल है इसलिए गलत है। ऑप्शन बी आयरन डाइट में दिया जा सकता है, लेकिन आपको याद होना चाहिए पर्निशियस एनीमिया में तो विटामिन बी ट्वेल्व की कमी है, इसलिए ऑप्शन बी वैसे ही गलत है बेटा। और दूसरा बात आपको याद होना चाहिए कि इसके अंदर टोटल गैस्ट्रेक्टमी किया है बच्चे, टोटल गैस्ट्रेक्टमी किया है तो सीधी सी बात है टोटल गैस्ट्रेक्टमी किया है तो ये आंसर भी इलॉजिकल हो गया। और थोड़ा बहुत खाने से और बार बार खाने से एनीमिया ट्रीट होने लगा तो ले भाई फिर तो दवा देने की भी कोई ज़रूरत नहीं है। हम यही बोलेंगे भाई साहब अगर आपको एनीमिया हुआ है तो जितना टॉलरेट हो सके थोड़ा थोड़ा खाना खाओ, एनीमिया सही हो जाएगा। तो ये भी इलॉजिकल सा आंसर है। तो एक ही बचता है देवताओं, आंसर डी, और डी जो है वह करेक्ट आंसर है कि उसको समझना चाहिए कि विटामिन बी ट्वेल्व रिप्लेसमेंट का ही ज़रूरत है। ऐसा क्यों है तो इसको हम ज़रूर आपको जस्टिफाई कर देते हैं। जैसे आप देखते हैं बेटा कि पेशेंट के अंदर सर्जरी की है, ये इसोफेगस है और ये स्टमक है और ये आप देखो साहब डुओडेनियम है, और इस पेशेंट के अंदर क्या किया है, इस पेशेंट के अंदर इस इसोफेगस को, इस स्टमक को निकाल दिया है, हमने कर दिया है पेशेंट के अंदर टोटल गैस्ट्रेक्टमी। इसका मतलब इस पेशेंट के अंदर स्टमक नहीं है। अब बच्चे स्टमक नहीं है, इसका मतलब स्टमक के अंदर पाई जाने वाली जो सेल है, आप जानते हो बेटा स्टमक के अंदर गैस्ट्रिक पीट्स होते हैं, और ये जो गैस्ट्रिक पीट्स होते हैं उनके अंदर आप देखते हो जी सेल होती है, आपने पढ़ा होगा पेराइटल सेल होती है, आपने पढ़ा होगा चीफ सेल होती है, चीफ सेल होती है, पराइटल सेल होती है, फेवियोलार सेल होती है, ये सब सेल्स होती हैं। जिसके अंदर जो पराइटल सेल होती है बच्चे, वो पराइटल सेल रिलीज करती है एच सी एल और इंट्रिंसिक फैक्टर। याद रखना जो पराइटल सेल है वह रिलीज करती है एच सी एल और इंट्रिंसिक फैक्टर।
मैंने बोला कि सब स्टमक के अंदर बेटा जो गैस्ट्रिक पिट्स होते हैं वहां पे कुछ डेजिग्नेटेड कोशिकाएं होती हैं और ये जो सेल्स होती है वह पर्टिकुलर सिक्रीशन को कॉज करती हैं। जैसे मैंने आपको बोला जी सेल है वो गैस्ट्रिन को प्रोड्यूस करती है, पैराइटल सेल्स होती हैं वह एचसीएल और इंट्रिंसिक फैक्टर को प्रोड्यूस करती हैं, और ये जो इंट्रिंसिक फैक्टर यहाँ से रिलीज हुआ वह इंट्रिंसिक फैक्टर जो होता है वह विटामिन बी ट्वेल्व के एब्जॉर्प्शन के लिए ज़रूरी होता है। इसका मतलब ये हुआ कि अगर हमारे अंदर इंट्रिंसिक फैक्टर रिलीज नहीं होगा तो बी ट्वेल्व का एब्जॉर्प्शन नहीं होगा। तो कॉमन सेंस यही बोलता है बच्चों कि जब स्टमक ही नहीं है तो स्टमक ही नहीं है तो पैराइटल सेल नहीं है, पैराइटल सेल नहीं है तो इंट्रिंसिक फैक्टर नहीं है, इंट्रिंसिक फैक्टर नहीं है तो बी ट्वेल्व का एब्जॉर्प्शन नहीं होगा। कितना भी तू बी ट्वेल्व खा ले एब्जॉर्ब ही नहीं होगा। कितना भी टीचर पढ़ा ले जब दिमाग ही नहीं है तो क्या समझ में आएगा। ये वैसी बात हो रही है, बुरा मत मानिएगा आप इस चीज को, है ना, कि देव टीचर पढ़ा रहे हैं, आ आके पढ़ा रहे हैं, लेकिन दिमाग ही नहीं है। दिमाग is very very necessary. Motive होना चाहिए, पैशन होना चाहिए, ड्रीम होना चाहिए, वो है ही नहीं हमारे अंदर। अब वो है ही नहीं तो यहाँ कितना भी पढ़ाओ क्या वह एब्जॉर्ब होगा? नहीं होगा। वही एग्जैक्टली हम देख रहे हैं इस पेशेंट में हुआ है क्योंकि इसके अंदर नहीं है, है ना। तो बी ट्वेल्व का एब्जॉर्प्शन नहीं होगा, चाहे आप कितना भी खा लो, क्योंकि इंट्रिंसिक फैक्टर नहीं है। कहाँ एब्जॉर्प्शन होता है बेटा? टर्मिनल इलियम जो होता है, आप पढ़े होंगे कहाँ एब्जॉर्प्शन होता है, टर्मिनल इलियम में। तो सीधी सी बात है कि पेशेंट के अंदर एब्जॉर्प्शन नहीं होगा। अब एब्जॉर्प्शन नहीं होगा तो साब उस व्यक्ति के अंदर एनीमिया होगा। उस एनीमिया को हम बोलेंगे पर्नीसियस एनीमिया। क्या बोलेंगे? Pernicious anaemia. हम देखेंगे तो इसको बोलेंगे मेगेलोब्लास्टिक एनीमिया। क्या बोलेंगे बेटा? Megaloblastic anaemia. ये जनरली हम देखने वाले हैं इस पेशेंट के अंदर। अब इसका क्या सॉल्यूशन है? इसका सॉल्यूशन ये है देवताओं कि आप अगर इसको ओरल कितना भी, चाहे आयरन दे दो, फॉलिक एसिड दे दो, बी ट्वेल्व खिला दो, चाहे लड्डू बना के काजू के साथ उसको खिला दो बिठा के, अगर उसमें नहीं है तो वो सब निकल जाना है। जितना पढ़ाओगे सब चला जाएगा बेटा, क्योंकि है ही नहीं। तो यहाँ सॉल्यूशन क्या है? नया स्टमक लगाए? <laughs> नहीं जी, यहाँ पे एक काम कर सकते हैं, इसको अदर देन पेरेंटरल एडमिनिस्ट्रेशन करें। आप इसको पेरेंटरल एडमिनिस्ट्रेशन करें, जीआई ट्रैक को छोड़ो, आप इसके अंदर आईवी एडमिनिस्ट्रेशन करो बी ट्वेल्व को। अगर आपके पास यही ऑप्शन बचता है इसके अंदर, इसलिए यहाँ पे याद रखना, अगर आपको ओरल इंटेक बोले तो भी गलत आंसर है, अगर आपको ये ओरल मेडिकेशन बोले, oral intake of iron and folic acid और बी ट्वेल्व बोलता है तो भी गलत आंसर हो गया। देखो जनरल एनीमिया के ट्रीटमेंट के अंदर आप एक काम कर सकते हैं कि अगर आप बी ट्वेल्व रिच फूड खिलाते हैं तो उसमें एनीमिया करेक्ट हो जाएगा, अगर आप उसके अंदर ओरल मेडिकेशन देंगे तो एनीमिया करेक्ट हो जाएगा। लेकिन अगर टोटल गैस्ट्रेक्टमी किया है तो वहाँ पे oral intake of B twelve वाला food, oral intake of iron and folic acid and B twelve, ये चीज़ें कारगर साबित नहीं होंगी। आपको अदर देन ओरल जाना पड़ेगा, जिसको हम बोलते हैं पेरेंटरल। क्या बोलते हैं बेटा? पेरेंटरल। और ये जो पेरेंटरल फूड है, ये जो पेरेंटरल एडमिनिस्ट्रेशन है, अगर आप वो चाहते हैं तो उसके लिए आपको जीनोमिक आना पड़ेगा, वहीं पे ये हो सकता है, है ना। तो कुल मिला के बात यह है कि पेरेंटरल वाला जो था रिप्लेसमेंट, वही एक सही आंसर है। आपको पूछे बेटा इंपॉर्टेंट फाइंडिंग पर्नीसियस एनीमिया में क्या होंगी, तो फटीगनेस होगा, वीकनेस होगा, ठीक है, फटीगनेस होगा, पेशेंट के अंदर वीकनेस होगा, पेशेंट के अंदर पेल पालर होगा, पेल होगा सब, पेशेंट को पालर होगा, रेड बीफी टंग, ये बहुत बार पूछते हैं, वे रेड बीफी टंग पेशेंट के अंदर होगी, ये इंपॉर्टेंट फाइंडिंग है। रेड बीफी टंग, पेशेंट का टंग है वो स्मूथ हो जाएगा, रेड बीफी टंग। देखो अगर फाइंडिंग का बात बोलता है तो आप देख सकते हैं उस व्यक्ति के अंदर फटीगनेस, वीकनेस, पेल, पालर, आप देखेंगे उस व्यक्ति के अंदर रेड बीफी टंग होगा, नमनेस होगा बेटा, नमनेस होगा, पेशेंट के अंदर टिंगलिंग सेंसेशन होगा, पेशेंट का गेट डिस्टर्ब होगा, अगर वह फीमेल है गेट डिस्टर्ब है तो दिमाग भी डिस्टर्ब होगा, चिड़चिड़ापन होगा, टिंगलिंग सेंसेशन होगा। ये सब चीजें हम पेशेंट के अंदर ऑब्जर्व करते हैं और इसका ट्रीटमेंट हो सकता है। अगर स्टमक है, देखो स्टमक है तो ओरल इंटेक हो सकता है, ओरल मेडिकेशन हो सकता है, फिर पेरेंटल मेडिकेशन हो सकता है, फिर विशेष परिस्थितियों में ब्लड ट्रांसफ्यूजन है। लेकिन यहाँ स्टमक नहीं है, टोटल गैस्ट्रेक्टमी है, तो ओनली एक ही और करेक्ट आंसर है, वह है डी। तो जिन बच्चों ने डी आंसर दिया है वही सही आंसर है। तो मैक्रोसाइटिक, हाइपोक्रोमिक, बहुत बढ़िया यार, बहुत बढ़िया। ये सब चीजें आपको ध्यान में रखनी है, है ना। तो ये आपको ध्यान में होना चाहिए इसके रिगार्डिंग। दूसरा इंपॉर्टेंट कॉम्प्लिकेशन टोटल गैस्ट्रेक्टमी के साथ क्या होता है बेटा, क्योंकि नेक्स्ट टाइम प्रश्न आए नहीं आए मैं बता देता हूं, डंपिंग सिंड्रोम होगा।
Rapid emptying of gastric content into intestine without proper treatment, जो ऑनलाइन क्लास में होता है, डंपिंग सिंड्रोम बोलते हैं उसको, कि बहुत जल्दी से आप एक काम करते हो, क्या करते हो, बहुत सारी चीज़ें जल्दी से पढ़ा दी जाती है टीचर के द्वारा ज़बरदस्ती, और उसके बाद जो बच्चे के साथ कांड होता है, मतलब जो प्रॉब्लम होती है उस बच्चे के अंदर, उसी को हम डंपिंग सिंड्रोम बोलते हैं। मैंने जितना पढ़ा वो आके कम समय में बहुत ज़्यादा बोल के चला गया, तो आप जो डिप्रेशन में जाते हो उसी का नाम है डंपिंग सिंड्रोम। अगर आप नहीं पढ़े हो तो होता है ये dumping syndrome. Rapid emptying, dumping syndrome में क्या होगा बेटा, रैपिड एम्प्टिंग होगा गैस्ट्रिक कंटेंट, क्योंकि नॉर्मली क्या होता है, आप समझना इस चीज़ को, मैं शॉर्ट में समझा देता हूँ। ये सोचो स्टमक है, तो क्या होता है कायदे से तो हम खाना खाते हैं, वो आता है यहाँ गाना गाते हुए और यहाँ अच्छे से ट्रीट होता है, यहाँ पे एच सी एल पेप्सिन सब मिक्स होते हैं, बैठकें चलती हैं, डाइजेशन का प्रक्रिया यहाँ चालू होता है, इसका जो ऑस्मोलरिटी है वह चेंज होगा और फिर धीरे धीरे बारात है वह आगे जाएगी, और ये जो बारात है वह आगे जाएगी तो आगे जाके इसका जो नॉर्मल डाइजेशन एब्जॉर्प्शन है वह हो जाएगा। अब कहानी क्या है महाराज, कहानी ये है कि किसी गांव में चौराहा ही नहीं है, मंदिर ही नहीं है, मतलब स्टमक ही नहीं है, तो सीधी बारात आई और सीधी कहाँ चली गई, गांव के उस बाड़े में जहाँ रोटियां बन रही थी। और जैसे ही वो वहाँ भागेगी तो एज it is भूखी प्यासी भागी, मतलब हाइपर ऑस्मोलर सब्सटेंस कहाँ पे पहुंच गया, इंटेस्टाइन के अंदर। और जैसे ही इंटेस्टाइन में पहुंचेगा तो ये तो हाइपर ऑस्मोलर पहुंचा, और यहाँ का वेसल जो सप्लाई है उसकी जो ऑस्मोलरिटी है वह कम है, कम है तो क्या होगा, आप देखोगे उस व्यक्ति के अंदर इंट्रावस्कुलर एरिया से, इंट्रावस्कुलर एरिया से ब्लड से फ्लूइड शिफ्ट होगा कहाँ पे, एलिमेंट्री ट्रैक में, तो यहाँ पे पानी का भराव होगा, मतलब आप देखोगे हमारा जो इंटेस्टाइन है वो लोडेड हो जाएगा फ्लूइड से, और फ्लूइड से लोडेड होगा तो वो इधर निकलेगा या इधर निकलेगा। Anorexia, nausea, vomiting, diarrhoea, abdominal pain, ये सब चालू। और इधर आपने इंट्रावस्कुलर वॉल्यूम क्या हो गया बेटा, कम हो गया, जहाँ पे टेकीकार्डिया, पाल्पिटेशन, पर्सपिरेशन, डायफोरेसिस, और इधर हमने देखा nausea, anorexia, vomiting, diarrhoea, abdominal pain, cramps, ये सब हो गया। और ये जो कांड हुआ उसी का नाम है डंपिंग सिंड्रोम। तो याद आपको याद होना चाहिए डंपिंग सिंड्रोम क्या होता है। तो बहुत सिंपल है, डंपिंग सिंड्रोम का मतलब यही है कि साहब स्टमक नहीं था, जो सब्सटेंस है वो प्रॉपर ट्रीट नहीं हुए क्योंकि स्टमक काट के हटा दिया था, तो जो हमने खाया वह सीधा पहुंच गया कहाँ पे, इंटेस्टाइन में।
As it is hyperosmolar form में। और जब वह हाइपरऑस्मोलर फॉर्म के अंदर यहाँ पे पहुंच जाएगा तो आप देखोगे इंटेस्टाइन के अंदर की ऑस्मोलरिटी ज़्यादा है और उसको सप्लाई करने वाले ब्लड से, तो आप देखोगे वस्कुलर एरिया से फ्लूइड शिफ्ट होगा कहाँ पे बेटा, एलिमेंट्री ट्रैक में। तो वस्कुलर एरिया में तो क्या हो गया, वस्कुलर एरिया में तो कम हो गया। वस्कुलर एरिया में कम होते ही आप देखोगे पेशेंट को टेकीकार्डिया होगा, पेशेंट में पाल्पिटेशन होगा, पेशेंट को डायफोरोसिस होगा, पेशेंट का ब्लड प्रेशर कम होगा, पेशेंट को एंजाइटी होगी, पेशेंट को घबराहट होगी। ये सब तो इसलिए हुआ क्योंकि वस्कुलर वॉल्यूम कम है। पंकज जी भी इसी बीच आ गए हैं हौसला वर्धन करने के लिए। आप सभी लोगों का स्वागत है सर का। देर आए दुरुस्त आए फिर भी आए, धन्यवाद। सर का स्वागत करें, छड़िया लगा दे स्वागत की। तो मैंने बोला कि साहब ऐसा होगा साहब इस पेशेंट के अंदर, है ना, और जो पानी भरा है एलिमेंट्री ट्रैक में, <laughs> मैराथन के धावकों, एक मिनट अच्छा लिखा है, मैराथन के धावकों की सौ मीटर में प्राण जाने। सही बात है यार, मैराथन के बाद कोई नहीं बचना है बेटा, heart attack, brain attack, renal failure, है ना, काफ़ी कुछ कांड हो जाए, इसलिए मैं डरा हुआ हूँ। मेरे को बोल रखा है, हिदायत दे रखी है कि गलती से भी आप भावनात्मक हो गए मैराथन तो मत लीजिएगा यूं। अगर आपने ले ली, मेरे को पंकज जी ने समझाया, अगर आपने ले ली तो आपका अंत हो ना हो, देखने वालों का अंत होना है। मैं डरा हुआ हूँ मैराथन से, एक घंटे की मैराथन। हाँ पंकज जी को बोलिए वो मैराथन ले लेंगे, आपको एमएसएन का मैराथन लेना है तो ही इज ऑप्टिमम बंदा जो ले सकता है। मैं भी रिक्वेस्ट कर रहा हूँ सर, आप ले लीजिए एक। चलो मैराथन भाइयों यहाँ पे आते हैं। डंपिंग सिंड्रोम का मतलब बेटा ये होता है रैपिड एम्प्टिंग होना, हमारे जो कंटेंट है उनका एज इट इज़ फॉर्म में वहाँ पे ये हुआ साहब। जैसे एक बच्चा कोचिंग में आता है, उसने नर्सिंग में तो पढ़ाई की नहीं थी, जैसे ही वो कोचिंग में आता है तो कोचिंग में आते ही क्या होता है, जो जो टीचर होते हैं वो डायरेक्ट पढ़ाना चालू कर देते हैं, तो वो रैपिड एम्प्टिंग हो गया और उसके बाद बच्चा है वो चक्कर खा के बाहर गिरा हुआ मिला। क्या हुआ, डंपिंग सिंड्रोम हुआ, है ना। तो ये एग्जैक्ट कहानी है। तो बेटा इसका सॉल्यूशन आपको याद होना चाहिए, अगर आपको डंपिंग सिंड्रोम <laughs> से बचना है तो क्या करना है, याद रखना है। डंपिंग सिंड्रोम से अगर आप बचना चाहते हैं, है ना, तो डंपिंग सिंड्रोम से अगर हमको बचना है तो इसका सॉल्यूशन एक ही हो सकता है, थोड़ा थोड़ा करके खाएं, स्मॉल खाएं। दूसरा है कम सॉल्ट यूज़ करें। तीसरा है कम शुगर यूज़ करें। ये प्रश्न पूछेगा आपको, याद रखना। डंपिंग सिंड्रोम से बचने के लिए क्या करें? मिल्क और डेयरी प्रोडक्ट कम यूज़ करें। नेक्स्ट मैराथन आपका एमएसएन ही है, सर का प्रिपरेशन ऑन है। डंपिंग सिंड्रोम से कैसे बचा जाए? मतलब एक बच्चा जो नर्सिंग में नहीं पढ़ा है फिर भी कोचिंग में आ गया और उसने पैसे जमा करा दिए हैं, वो कैसे बचे अब? तो उसको क्या करना चाहिए? उसको एक तो स्मॉल फ्रिक्वेंट खाना चाहिए। स्मॉल फ्रिक्वेंट का मतलब समझते हो, एक दिन में अगर चार क्लासें होती हैं तो एक ही क्लास अटेंड कर, फिर घर जाके सो जा, बाकी चार नहीं करनी है, नहीं तो डंपिंग सिंड्रोम हो जाएगा। सॉल्यूशन बता रहा हूं मैं। कौन सी क्लास अटेंड करनी चाहिए वो भी दिमाग लगा लेना, जिसमें सॉल्ट कम हो, जिसमें शुगर कम हो। सॉल्ट ज़्यादा लोगे तो बेटा ऑस्मोलरिटी बढ़ेगी, शुगर ज़्यादा लोगे तो ऑस्मोलरिटी बढ़ेगी, कार्बोहाइड्रेट सिंपल कार्ब्स अगर आप ज़्यादा लेंगे तो ऑस्मोलरिटी बढ़ेगी, ऑस्मोलरिटी बढ़ेगी तो डंपिंग होगा। मिल्क और डेयरी प्रोडक्ट आपको कम लेने हैं। मिल्क और डेयरी प्रोडक्ट जो होते हैं, डेयरी के प्रोडक्ट, वो आप कम कंज्यूम करिएगा, ये भी आप मेक श्योर करिए। तो स्मॉल फ्रिक्वेंट डाइट है बच्चे, सॉल्ट कम लेना है, शुगर कम लेना है, सिंपल शुगर, कार्ब्स कम लेने हैं, मिल्क और डेयरी प्रोडक्ट कम लेने हैं, ज़्यादा आप प्रोटीन ले सकते हैं। और इंटरेस्टिंग बात देखिए, ये पहली ऐसी बात है जहां पे आप ऐसी सलाह देंगे कि खा के सो जाना है, खाना खा के सो जाना। सो जाने का मतलब ये नहीं है कि नींद निकालो और खर्राटे लो। सोने का मतलब है लेटना, जागते हुए लेटना, कॉन्शियस लेटना। खा के सो जाना, चाटा मार के भाग जाना, दो प्रिंसिपल याद रखना। कहीं लड़ाई खड़ाई हो जाए ना तो वहां से भाग जाना। सो जाने का मतलब, स्लीप का मतलब यह नहीं है गहरी नींद, स्लीप का मतलब लेटने से मैं बोल रहा हूं बेटा। ये करना चाहिए, इससे आप प्रिवेंट कर सकते हैं डंपिंग सिंड्रोम को। फिर भी नहीं हो तो एक काम करो, एक एंटी स्पाज्मोडिक मेडिसिन ले लो, एंटी स्पाज्मोडिक मेफ्टल स्पाज ले लेना, जिससे स्पाज्म कम होगा। तो इंटरेस्टिंग बात है कि आपको ये प्रश्न पूछा हुआ है, पूछा जाएगा बच्चे की डंपिंग सिंड्रोम को प्रिवेंट करने के लिए हम क्या करेंगे, स्मॉल फ्रिक्वेंट डाइट देंगे, हम पेशेंट के अंदर सॉल्ट कम देंगे, हम पेशेंट में शुगर कम देंगे, हम मिल्क और डेयरी प्रोडक्ट कम देंगे, हम कार्ब्स कम देंगे, हम प्रोटीन ज़्यादा देंगे। हम बोलेंगे कि खा के लेटना है।
है ना। और लेट के सोना नहीं है, लेट जाना, एंटीस्पाज्मोडिक, ये सॉल्यूशन है जो हम करते हैं इस इंडिविजुअल में टू प्रिवेंट डंपिंग सिंड्रोम, है ना। तो dumping syndrome, vitamin B twelve deficiency are important question, may be ask in your exam, please go through, ध्यान रखिएगा, आपको नॉलेज होना चाहिए इनके बारे में। तो ये सब चीजें इसके संदर्भ में याद होनी चाहिए, गैस्ट्रेक्टमी। और बाकी तुम्हारा एग्जाम में पूछता है बेटा बिलरोथ वन और बिलरोथ टू, बहुत बार मैं पहले भी बता चुका हूँ, पहले तो उल्टा और भी फोटो के साथ बताता था मैं। बिलरोथ वन और बिलरोथ टू, वन का मतलब क्या है? पार्शियल गैस्ट्रेक्टमी। पेशेंट के अंदर क्या किया है? Partial gastrectomy with permanent, partial gastrectomy के साथ साथ क्या किया है बेटा? गैस्ट्रो, गैस्ट्रो ड्यूडेनोस्टोमी किया है, तो उसको हम बिलरोथ वन बोलते हैं। और बिलरोथ टू में क्या होता है? बिलरोथ टू में partial gastrectomy with gastro jejunostomy होता है। ये बिलरोथ टू है। आपको पूछ ले बाय चांस बिलरोथ वन क्या है, बिलरोथ टू क्या है, आपको फोटो मार के पूछ ले, है ना। तो एक के अंदर partial gastrectomy with perma with permanent gastro jejunostomy और एक में ड्यूडेनोस्टोमी करते हैं। ड्यूडेनोस्टोमी है, डी से याद रखना, डी पहले आता है, बिलरोथ वन है, जे बाद में आता है, तो बिलरोथ टू है। ये सब चीजें आपको ध्यान में रखनी है। तुम बता देना सेलेक्ट टॉपिक कौन से है वो। नेक्स्ट प्रश्न स्क्रीन पे आप इसको पढ़ें और इसका आंसर दें। नेक्स्ट महत्वपूर्ण प्रश्न आपका स्क्रीन पे। एक बच्चा कैंसर कैंसर कर रहा है, इसके लिए यह प्रश्न है। अब इस प्रश्न से मालूम पड़ेगा आपका लेवल। नेक्स्ट महत्वपूर्ण प्रश्न, देखो। एक्चुअल में आ, ये क्वेश्चन बहुत इजी है। आ, मैं बता देता हूँ 24 year old female client receiving external radiation therapy to scapula for metastasis of breast cancer. Teaching related to skin care for the client would include which of the following. Interesting बात बता देता हूँ, ये प्रश्न का आंसर तो छोड़ो, इसका इंटरेस्टिंग फैक्ट्स बता देता हूँ। अगर ये प्रश्न जो है उसके अंदर चारों जो ऑप्शन है और प्रश्न जो है वो हूबहू किसी कॉपी से लिया हुआ है और वो प्रश्न आपने पढ़ा हुआ है, क्योंकि आपने ये प्रश्न पढ़ा हुआ था और उस प्रश्न के अंदर जो करेक्ट आंसर था वो बी ही था, तो ज़्यादातर बच्चों ने आंसर यहाँ पे भी बी बताया है। लेकिन यहाँ पे मैंने आंसर में थोड़ा सा चेंज कर दिया, लेकिन इस प्रश्न का करेक्ट आंसर ए है। इससे ये साबित होता है कि अगर आपके सामने वही प्रश्न आता है या आपके सामने वैसा प्रश्न आता है तो आपका परसेप्शन वही है जो आपने पहले कभी पढ़ा होगा और सुना होगा। आप सोच के कोई चीज़ आंसर दे ही नहीं पाते हो। आपने जो पढ़ा हुआ है उसका तो आंसर आप एकदम सही देते हो, क्योंकि ऐसा प्रश्न अगर आपने सेम पढ़ा होता तो आप आंसर सही दे रहे थे, क्योंकि उसके अंदर बी आंसर है। मैं देख रहा हूं अभी कि ज़्यादातर बच्चों ने बी आंसर दिया। इसका जो करेक्ट आंसर है वो ए है देवता। तो बात मैं यही कहना चाह रहा हूं कि हर एक बार सेम चीज नहीं पूछेगा, थोड़ा सा यहाँ प्रश्न में चेंज कर दिया है। देखो मैं बता देता हूं इसमें कि क्या है ये चीजें, इसलिए हमेशा प्रश्न को पढ़े और प्रश्न की मेरिट पे आंसर दे, न कि प्री ऑक्यूपाइड दे के दें कि ये प्रश्न पढ़ा था उसका ये आंसर था तो इसका भी आंसर यही है। ऐसा नहीं है लाल बटन देखा नहीं कि दबा दिया, दबाना नहीं था, कितनी बार बोला है वह।
है ना। तो इसका करेक्ट आंसर ए है। क्यों ए है वो मैं बता देता हूँ। पेशेंट है वो एक्सटर्नल रेडिएशन थेरेपी रिसीव कर रहा है। Teaching related to skin care of client would include which of the following. क्या चीज उसकी टीचिंग में की जाएगी, है ना। यहाँ पे ये बोला जाएगा कि teach her to rinse with water and pat dry. देखो जहाँ पे हम रेडिएशन रिसीव कर रहे हैं, अगर आप उस एरिया को धोना चाहते हो तो आप नॉर्मल वाटर से धो सकते हो और बिना रब करे हुए उसको ड्राई कर सकते हो। इसका मतलब ये तो आप कर सकते हो, बाकी तीनों चीजें नहीं कर सकते हैं। जो ब्रोकन स्किन है उसके ऊपर आपको मेडिकेटेड ऑइंटमेंट नहीं लगाना है। जहां पे आप रेडिएशन डिलीवर कर रहे हो उस एरिया के ऊपर याद रखना, अगर वहां की स्किन जो है वहां पे इरिथीमा हो रखा है, वहां पे स्लॉगिंग हो रखा है, वहां का स्किन है वो छिल चुका है, वहां पे कोई चेंजेस हो रखे हैं लोकल, जैसे मैंने आपको बोला कि जब रेडिएशन हम देते हैं तो वहाँ का टिश्यू जो है वो क्या हो जाता है, अफेक्ट हो जाता है। तो वहाँ का टिश्यू अगर अफेक्ट है तो वहाँ पे आप मेडिकेटेड ऑइंटमेंट लगाएंगे? नहीं साहब, ये नहीं करना है, इसलिए ऑप्शन बी गलत है। Encourage her to wear tight fitting vest to support scapula. कभी भी टाइट फिटिंग गारमेंट्स यूज नहीं करने, इवन टाइट फिटिंग की जगह आप लूज, लूज फिटिंग गारमेंट को प्रेफर करते हैं। आप ऐसे गारमेंट जो कि आप जनरली देखते हैं कहाँ से बने हैं बेटा, कॉटन से। ऐसा नहीं है कि ऐसा फैब्रिक यूज करें पॉलिस्टर वाले, सौ रुपये में पांच सेट ले आए और वो पहन के बैठे हो, ऐसा नहीं करना है। सी जो है वो एकदम करेक्ट इनकरेक्ट आंसर है। Encourage her to expose into sunlight on area being treated. Never exposed radiated area into sunlight. Sunlight UV rays में कभी भी हम एक्सपोज नहीं करते हैं। और अगर बाय चांस हमको बाहर जाना भी पड़े, गर्मी है भैया, बाहर जाना पड़े, महादेव शंकर एकदम सही बोला, ये रट्टू तोते हैं, इन्होंने क्या है, ज़्यादातर बच्चों ने सही आंसर यहाँ पे इसलिए दे पाते हैं क्योंकि उन्होंने ये प्रश्न पढ़े हुए हैं। नहीं पढ़ा हुआ प्रश्न में सही आंसर निकालो तो सही बात है, है ना। तो यहाँ पे हम देखते हैं कि सनलाइट में एक्सपोज वैसे तो नहीं होना है, लेकिन फिर भी अगर जाना पड़े तो क्या करना है, आप हैट्स यूज़ कर सकते हैं, आप मास्क यूज़ कर सकते हैं, हैं आप छतरी यूज़ कर सकते हैं, छाता यूज़ कर सकते हैं, और आप, आप ऑइंटमेंट लगा सकते हैं। S P F, sun protection factor जो होता है एस पी एफ, वह मोर देन फिफ्टीन वाला आप अप्लाई कर सकते हैं।
अगर आप बाहर जा रहे हैं तो यूवी रेज को प्रोटेक्ट करने के लिए। तो ये बेसिक चीज़ें जो आपको एक्सटर्नल रेडिएशन के रिगार्डिंग आपको ध्यान में होनी चाहिए। तो देखो मैं सबसे इंपॉर्टेंट एरिया यहाँ पे अभी एड्रेस करने वाला हूँ, आप इसको अच्छे से सुनिएगा और इसको आंसर दीजिए, है ना बेटा। रेडिएशन थेरेपी के साथ डू एंड डोंट, तो यहाँ पे जो करेक्ट आंसर था वह ए था। मैं बता रहा हूँ रेडिएशन थेरेपी क्या है। तो जब कोई पेशेंट है जिसको कैंसर होता है बेटा, तो कैंसर के मैनेजमेंट के अंदर, कैंसर के मैनेजमेंट के अंदर हमारे पास अलग-अलग ऑप्शंस होते हैं, डिपेंड करता है कैंसर पे। सबसे प्रायोरिटी में देखा जाए तो हम पेशेंट के अंदर पेन मैनेजमेंट करते हैं, और पेन मैनेजमेंट के अलावा जो ऑप्शन है जिसके अंदर हम देखते हैं कीमोथेरेपी है, दूसरा तीसरा ऑप्शन है जिसको हम रेडिएशन थेरेपी बोलते हैं। हमारे पास ऑप्शन हो सकता है सर्जरी, और हमारे पास एक ऑप्शन होता है जिसको हम बोलते हैं बोन मेरो ट्रांसप्लांटेशन, बीएमटी। ये ऑप्शन है कैंसर के ओवरऑल मैनेजमेंट के। आप पेन मैनेजमेंट को हमेशा प्रायोरिटी में रखते हैं, पेन मैनेजमेंट हमेशा प्रायोरिटी है। इसके अलावा कीमोथेरेपी, रेडिएशन थेरेपी, सर्जरी और बोन मेरो ट्रांसप्लांटेशन, इनमें से कोई भी अप्रोच पेशेंट में यूज़ की जा सकती है। अब बात कर लेते हैं हम थोड़ी बहुत रेडिएशन थेरेपी के बारे में। रेडिएशन थेरेपी क्या होता है बच्चों? तो कैंसर के ट्रीटमेंट के लिए बहुत बार हम रेडिएशन को यूज़ करते हैं। If radiation is used to treat cancer, if we are using radiation as a therapy to treat cancer, तो उसको हम बोलते हैं रेडिएशन थेरेपी। अब प्रश्न है कि ये रेडिएशन आप कैसे देते हैं, ये रेडिएशन आप कैसे देते हैं, उसके आधार पे हम रेडिएशन को दो भागों में डिवाइड करते हैं। एक तो होता है जिसको हम बोलते हैं एक्सटर्नल रेडिएशन थेरेपी, आप बोलते हैं बेटा एक्सटर्नल रेडिएशन थेरेपी, और दूसरा जो होता है उसको बोलते हैं इंटरनल रेडिएशन थेरेपी। इसके बारे में एग्जाम में आपको प्रश्न पूछे जाते हैं। एक्सटर्नल रेडिएशन थेरेपी का नाम है टेलीथेरेपी, इसको हम बोलते हैं टेलीथेरेपी। और इंटरनल रेडिएशन थेरेपी का नाम होता है बच्चे ब्रेकीथेरेपी, इसको हम बोलते हैं ब्रेकीथेरेपी। एक्सटर्नल रेडिएशन को हम बोलते हैं टेलीथेरेपी और इंटरनल रेडिएशन को हम बोलते हैं ब्रेकीथेरेपी। यहाँ पे बात चर्चा कर लेते हैं एक्सटर्नल रेडिएशन की। एक्सटर्नल रेडिएशन में क्या होता है बॉस, एक मशीन होता है, वह मशीन रेडिएशन को एमिट करता है। एक सोर्स होता है बच्चे, और उस सोर्स से क्या निकलती है, रेडिएशन। और उस सोर्स के सामने पेशेंट को लिटाया जाता है, बिठाया जाता है या प्लेस किया जाता है। अगर ऐसा कुछ हम कर रहे हैं तो उसको हम एक्सटर्नल थेरेपी, उसको हम एक्सटर्नल रेडिएशन थेरेपी बोलते हैं। तो एक्सटर्नल रेडिएशन थेरेपी में एक सोर्स होगा और दूसरा कौन है बॉस, पेशेंट है।
इमेजिन करो कोई पेशेंट है और जिसको कैंसर है, उसको हम ले जाएंगे उस एरिया में जहाँ पे मशीन लगा हुआ है, वहाँ पे उसको प्लेस करेंगे और फिर आपका जो सोर्स है वह रेडिएशन को एमिट करेगा उस एरिया के ऊपर। अगर ऐसा कुछ हम कर रहे हैं तो उसको हम एक्सटर्नल रेडिएशन थेरेपी बोलते हैं, है ना। ये आपको ध्यान रखना है। अब एक्सटर्नल रेडिएशन थेरेपी के अंदर क्या किया जाता है, तो जनरली आपको याद रखना है कि सोर्स है वह रेडिएशन को एमिट करता है पेशेंट के पर्टिकुलर एरिया पे। अगर ऐसा हम कर रहे हैं तो उसको हम एक्सटर्नल रेडिएशन थेरेपी बोलते हैं। इमेजिन करो कि साहब एक्सटर्नल रेडिएशन थेरेपी एक पेशेंट गया, जनरली हम देखते हैं तो 15 से 30 मिनट की होती है, लगभग पर डे होती है। हम बोलते हैं कि साहब 5 डे इन अ वीक हम पेशेंट का रिक्वायरमेंट के हिसाब से करते हैं और 2 से 7 वीक तक चलती है, डिपेंड करता है कैंसर पे। लेकिन अगर आप देखो तो 15 से 20 मिनट की होती है, 30 मिनट की, एक दिन में 15 से 30 मिनट, लगभग 5 दिन करते हैं हम एक वीक में एक्सटर्नल रेडिएशन थेरेपी, टेलीथेरेपी। और यहाँ पे 2 से 7 वीक पेशेंट में डिपेंड करता है कैंसर का हिसाब से डिलीवर की जाती है। पहले एक्सटर्नल का सुन लीजिए, कैंसर की अगर हम बात करें। फिर बात आती है साहब इसके अंदर हमें क्या समझना है। इसके अंदर हमें यह समझना है कि हम जब पेशेंट के अंदर रेडिएशन को डिलीवर करते हैं, इमेजिन करो कि ये पेशेंट है और ये पेशेंट है वो यहाँ पे लिटा हुआ है और हमने क्या किया बॉस, ये सोर्स है और इस मशीन से रेडिएशन है वह इस व्यक्ति पे रिलीज हो रहा है। इसके बाद जब ये पेशेंट बाहर आता है तो याद रखना है जैसे ये पेशेंट बाहर आता है तो patient should not consider as source of radiation. याद रखना है यहाँ पे डज नॉट, जो पेशेंट होता है वह does not pose a risk of radiation. याद रखना ये जो व्यक्ति है वह रेडिएशन का सोर्स नहीं माना जाता, ये कोई रिस्क नहीं बढ़ाता, ये याद रखना। वो इसलिए नहीं बढ़ाता है क्योंकि उसको रेडिएशन उस कमरे में उस मशीन के सामने डिलीवर हुई थी। जब वो बाहर निकल के आता है तो उसके अंदर कोई रेडिएशन नहीं है, इसका मतलब दूसरों को डरने का ज़रूरत नहीं है। वो मैं इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि ब्रेकीथेरेपी में डरने का ज़रूरत है, क्योंकि उसके अंदर रेडिएशन का सोर्स ह्यूमन बॉडी में होता है। तो जब तक वो ह्यूमन बॉडी के अंदर होता है तब तक वह व्यक्ति itself is a source of radiation. तो वहां पे जो नर्सिंग रिस्पॉन्सिबिलिटीज होंगी वो अलग होंगी।
इसलिए मैं बोल रहा हूँ। तो मैंने क्या बात बोली, इसको टेलीथेरेपी बोलते हैं। इसको जनरली डिलीवर करानी हो तो पेशेंट को एक पर्टिकुलर इंस्टीट्यूशन में, एरिया में ले जाया जाता है जहाँ पे मशीन लगा हुआ होता है, वहाँ पे पेशेंट को प्लेस किया जाता है, फिर रेडिएशन डिलीवर होती है, लगभग 15 से 30 मिनट तक डिलीवर होती है पर डे, 5 दिन इन अ वीक, लगभग 2 से 7 वीक। और यहाँ अच्छी बात समझने वाली ये है कि रेडिएशन के बाद व्यक्ति खुद सोर्स नहीं है रेडिएशन का, तो जब हम डील करते हैं ऐसे व्यक्ति के साथ तो हमें डरने का ज़रूरत नहीं है। ये चीज़ हमको ध्यान में रखनी है, है ना। अब नेक्स्ट इंपॉर्टेंट बात, यहाँ पे क्या नर्सिंग वाली बात है जो आपको ध्यान में रखनी है एक्सटर्नल रेडिएशन थेरेपी में। एक महत्वपूर्ण बात कि साहब जहाँ रेडिएशन डिलीवर होना है उस एरिया को हमें मार्क करना है, या डॉक्टर बोलेगा इस एरिया को हम मार्क बोलेंगे, मार्क करेंगे। एक सेमी परमानेंट इंक होती है, कैसी होती है बेटा? सेमी परमानेंट इंक, एक ऐसी इंक जो कि परमानेंट नहीं है लेकिन कुछ समय तक रहती है, उस इंक से हम उस एरिया को मार्क करते हैं कि ये डेजिग्नेटेड एरिया है जिस पे व्यक्ति में रेडिएशन डिलीवर होना है। दूसरा महत्वपूर्ण बात, उस व्यक्ति को हम अच्छे से हाइड्रेट रखते हैं, उस व्यक्ति का हाइड्रेशन हमको मेंटेन करना है। उस व्यक्ति को हम एक्सप्लेन करते हैं कि भैया आपको ऐसे ले जाएँगे, ऐसे बिठाएँगे एक मशीन के सामने जहाँ से रेडिएशन डिलीवर होगा, आपको दिखेगा नहीं लेकिन आपको थोड़ा बहुत फील हो सकता है, घबराने का बात नहीं है, हम उसको एक्सप्लेन करेंगे, है ना। हम उस एरिया को वॉश कर सकते हैं वाटर के साथ, we can wash that area with water, ये याद रखना है। जब हम ड्राई करते हैं तो हमको पेट करना है, हमको स्क्रब नहीं करना है। Do not scrub, do not even cause any kind of massage. आपको मसाज नहीं करना है, स्क्रब नहीं करना है। आप वाटर से धो सकते हैं, आप धो के उसको पेट पेटिंग करना है, ऐसे करके सुखाना है। हमने जो इंक मार्क कर रखा है इसको रिमूव करने का भी ज़रूरत नहीं है, लेट बी देयर ओनली, ऐसा ज़रूरत नहीं है, वो मेहंदी समझो उसको रहने दो, है ना, उसको रिमूव नहीं करना है। तो देखो मैं बोल रहा हूँ एरिया को मार्क करते हैं, सेमी परमानेंट इंक यूज करते हैं, इंक को साफ नहीं करना है, पेशेंट को हाइड्रेट रखना है, पेशेंट को एक्सप्लेन करना है, एरिया को हम वॉश कर सकते हैं, ड्राई हम पेट करके, पेटिंग करके ऐसा ड्राई करते हैं। हमको कभी भी स्क्रब नहीं करना है, हमको मसाज नहीं करना है, है ना, ये हमको याद रखना है। हम उस एरिया को कभी भी सनलाइट में यूज एक्सपोज नहीं करते, do not expose that area into sunlight और यूवी रेज। हम उस एक्सटर्नल रेडिएटेड एरिया को कभी भी सनलाइट में एक्सपोज नहीं करते हैं। अगर आपको एक्सपोज करना है तो आप उस एरिया को कवर करके रखते हैं, आप, आप क्या यूज़ करते हैं? बैरियर यूज़ करते हैं, कवर यूज़ करते हैं, हैट्स यूज़ करते हैं, गारमेंट यूज़ करते हैं, छाता यूज़ करते हैं। आप, आप, आप ऑइंटमेंट लगा सकते हैं। आप सन प्रोटेक्शन फैक्टर मैंने बोला S P F more than 15 वाला आप अप्लाई कर सकते हैं, जिससे पेशेंट के अंदर ये एरिया प्रभावित ना होगा अगर एक्सपोज हुआ है तो। लेकिन आप इसका ये मतलब ना समझे कि आप उस एरिया में कोई स्प्रे कर रहे हो, कोई पाउडर यूज़ कर रहे हो। पाउडर यूज़ नहीं करना है, स्प्रे यूज़ नहीं करना है, कोई और सैनिटाइज़र यूज़ नहीं करना है, चाहे वो बाबा रामदेव ने क्यों ना बनाया हो। आप इन चीज़ को यूज़ नहीं करेंगे। Do not use sanitizer, do not use powder, do not even cause any kind of spray, do not even use perfume. चाहे शाहरुख खान यूज़ कर रहा है वो क्यों ना हो, इसको भी हमें यूज़ और अप्लाई नहीं करना है। सोप से धोएंगे भाई साहब, मैसूर सैंडल सोप, इसको भी यूज़ नहीं करना है, ये मेक श्योर करना है, है ना। ये बेसिक बातें हैं जो आपको ध्यान में रखनी है एक्सटर्नल रेडिएशन थेरेपी के अंदर। तो बात वही है कि साहब ये रोल एंड रिस्पॉन्सिबिलिटी है। क्या साइड इफेक्ट्स हो सकते हैं? लोकल साइड इफेक्ट हो सकते हैं साहब, वहाँ का जो टिश्यू जिस एरिया के ऊपर हमने रेडिएशन एक्सपोज की है वह टिश्यू डैमेज हो सकता है, वहाँ पे पेशेंट में रेडनेस हो सकता है, इरिथीमा हो सकता है, वहाँ पे टिश्यू का स्लॉगिंग हो सकता है, ये हम देखते हैं लोकल। इसके अलावा पेशेंट के अंदर अल्सर हो सकता है, जीआई डिस्टर्बेंस हो सकता है, एलोपेसिया हो सकता है, पेशेंट को फटीगनेस हो सकता है, वीकनेस हो सकता है, ये सब चीज़ें हम देखते हैं। पेशेंट के अंदर निमोनिया हो सकता है, रेडिएशनल निमोनिया बोलते हैं। तो लोकल साइड इफेक्ट तो ये एक बेटा कि जिस एरिया में रेडिएशन अप्लाई की है वो एरिया प्रभावित हो गया। अभी ऐसा लग रहा है कि यहाँ से रेडिएशन यूज हो रही है और हमारे भाई लोग प्रभावित हो रहे हैं, कोई लाल हो गया है कुछ, है ना। संतूर बेटा, संतूर। तो टिश्यू, लोकल टिश्यू अफेक्ट हो सकता है बेटा, अगर अफेक्ट होता है तो कोई बात नहीं, it will be heal spontaneous, ऐसा कोई घबराने का बात नहीं है। जीआई डिस्टर्बेंस होएगा, एलोपेसिया हो सकता है, फटीगनेस वीकनेस हो सकता है, निमोनिया हो सकता है, बोन मेरो डिप्रेशन हो सकता है। अभी ये कुछ साइड इफेक्ट्स हैं, ये बातें आपको मैंने बताई हैं रेडिएशन में। और यहाँ एक इंटरेस्टिंग बात है, जब भी आप पेशेंट को केयर करते हैं, एक पेशेंट को जिसको एक्सटर्नल रेडिएशन थेरेपी दी गई है, तो आपको घबराने का ज़रूरत नहीं है। आपको घबराने का ज़रूरत इसलिए नहीं है क्योंकि patient is no more source of radiation, लेकिन सेम चीज़ इंटरनल रेडिएशन में नहीं है। अब आपको मैं बताता हूँ इंटरनल रेडिएशन में तो आपको जो डिफरेंस है वो बहुत इजीली समझ में आ जाएंगे।
इंटरनल रेडिएशन थेरेपी में क्या करते हैं बेटा, ये वैसी बात है इंटरनल रेडिएशन थेरेपी के अंदर जिसका दूसरा नाम है ब्रेकीथेरेपी। ठीक है भैया, इंटरनल रेडिएशन थेरेपी के बारे में याद रखना, ये एग्जाम के पर्सपेक्टिव से इवन मोर इंपॉर्टेंट है एक्सटर्नल रेडिएशन थेरेपी से। इंटरनल रेडिएशन थेरेपी को हम बोलते हैं ब्रेकीथेरेपी। इसके अंदर क्या होता है बेटा, इसके अंदर जो सोर्स होता है रेडिएशन का, उस रेडिएशन के सोर्स को उस व्यक्ति के अंदर, उसके बॉडी के अंदर इनसाइड प्लेस किया जा सकता है, इंजेक्ट किया जा सकता है, इनोकुलेट किया जा सकता है। सोर्स ऑफ रेडिएशन जो होता है वो उस व्यक्ति की ह्यूमन बॉडी के अंदर प्लेस किया जा सकता है, जिसको हम बोलते हैं बेटा इम्प्लांट किया जा सकता है। हम उसमें इंजेक्ट कर सकते हैं, इनोकुलेट कर सकते हैं, हम पेशेंट में इंजेस्ट कर सकते हैं। और अगर ऐसा आपने किया तो उसको बोलते हैं ब्रेकीथेरेपी। ब्रेकीथेरेपी में सिंपल सा बात है बेटा, जो रेडिएशन का सोर्स होता है उस रेडिएशन के सोर्स को उसके ह्यूमन बॉडी के अंदर प्लेस करते हैं। जैसे मैं एग्जांपल बता रहा हूँ कि किसी वुमन को सर्वाइकल कैंसर है तो हम क्या करते हैं, हम सर्विक्स के अंदर इम्प्लांट को प्लेस कर देते हैं। इमेजिन करो किसी व्यक्ति के अंदर कोई ट्यूमर है तो उस ट्यूमर के अंदर रेडिएशन के सोर्स को इंजेक्ट कर देते हैं। इमेजिन करो किसी व्यक्ति की कैविटी के अंदर कोई, चाहे वो ब्लैडर हो, यूरिनरी ब्लैडर हो, जीआई ट्रैक का कोई एरिया हो, हम इंजेस्ट करा सकते हैं, हम इनोकुलेट करा सकते हैं। अगर हमने ऐसा कुछ किया तो ये जो सोर्स है उसको उसका बॉडी के अंदर हमने प्लेस किया, तो ये जो किया उसको हम ब्रेकीथेरेपी बोलते हैं, उसको हम इंटरनल रेडिएशन थेरेपी बोलते हैं। इसका मतलब ये हुआ बच्चे कि ये व्यक्ति जिसके अंदर हमने ऐसा किया, उस व्यक्ति में जब तक, उस व्यक्ति में जब तक ये जो सोर्स है वो उसकी बॉडी में रहेगा, तब तक वह व्यक्ति अपने आप में सोर्स हो गया काहे का, रेडिएशन का। ये वैसी बात है कि वुमन के सर्विक्स में जब तक इम्प्लांट प्लेस्ड है तब तक वह इम्प्लांट वुमन को तो अफेक्ट कर ही रहा है, लेकिन वुमन के सामने अगर कोई हेल्थ केयर प्रोवाइडर भी जा रहा है तो वह भी एक्सपोज हो सकता है किससे, रेडिएशन से, क्योंकि उसका बॉडी के अंदर हमने क्या प्लेस कर रखा है, रेडिएशन। तो ये समझने वाली बात है। इसका मतलब हमें क्या समझना, हमें ये समझना है कि इंटरनल रेडिएशन थेरेपी के अंदर जिस व्यक्ति में रेडिएशन डिलीवर किया गया है वह व्यक्ति इटसेल्फ सोर्स है काहे का बेटा, वह व्यक्ति अपने आप में सोर्स है काहे का, रेडिएशन का। और जब हम उस व्यक्ति के साथ डील करते हैं तो डीलिंग के दौरान हमें यह समझना है कि यार ये व्यक्ति में रेडिएशन का सोर्स है तो मेरे को प्रोटेक्शन के साथ उस व्यक्ति के सामने एक्सपोज होना चाहिए। तो ये बेसिक डिफरेंस है। जैसे मैंने यहाँ पे बोला था ना कि यहाँ पे जो एक्सटर्नल रेडिएशन थेरेपी वाला व्यक्ति है, ये लिखा है देखो, does not pose a risk for radiation, whereas यहाँ पे अगर हम देखते हैं तो ये व्यक्ति है वह रिस्क पॉजेस करता है काहे की, रेडिएशन की, जो आपको ध्यान में होनी चाहिए। जब यहाँ पे हम केयर करते हैं तो हमें क्या ध्यान रखना चाहिए? यहाँ पे जब हम केयर करते हैं तो देखो बेसिक बात यह है कि जैसे कोई व्यक्ति के अंदर इमेजिन करो कि हमने इंटरनल रेडिएशन थेरेपी को डिलीवर किया, इमेजिन आप ये करो कि हमने सर्विक्स में आ, आ, किसी इम्प्लांट को प्लेस किया। अब ये एक हाइपोथेटिकल सिचुएशन है और इसका आधार पे हम समझते हैं कि हम क्या करेंगे। पहली इंपॉर्टेंट बात कि हम जब इंटरनल रेडिएशन थेरेपी देते हैं तो उस व्यक्ति को आइसोलेट करके रखना चाहिए, आइसोलेट रूम में प्लेस करना चाहिए। रूम के बाहर एक मार्क या एक वार्निंग साइन होना चाहिए जो ये वार्न करता है कि अंदर रेडिएशन हजार्ड है, रेडिएशन का सोर्स है, रेडिएशन का हजार्ड है। आपने रेडिएशन वाला एक चित्र देखा होगा ना, वैसा हमको दे, लगा देना है। तो पहली बात तो ये कि वह आइसोलेट रहेगा। दूसरी बात यह कि रूम के बाहर एक वार्निंग साइन होना चाहिए। तीसरी बात यह कि जो डोर है वह क्लोज रहना चाहिए। डोर क्या होना चाहिए बेटा? क्लोज्ड होना चाहिए। जो भी हेल्थ केयर प्रोवाइडर केयर करने वाले हैं उन हेल्थ केयर प्रोवाइडर के पास एक बैज होना चाहिए और वह बैज है वह ये असेस करता है कि वह कितना रेडिएशन में एक्सपोज हुआ है। उसका मापने का एक वो डिवाइस होता है, मॉनिटरिंग डिवाइस, उस मॉनिटरिंग डिवाइस को प्लेस करना चाहिए। ये सॉल्यूशन वाला ने एकदम सही बनाया है, <laughs> ये है रेडिएशन वाला। हाँ ये सही बताया है इसने एकदम। फोटो देखो आप इसमें, ये वाला होता है ना हजार्ड, थोड़ा आइसोलेट करके रखते हैं बेटा, बाहर ऐसा चिन्ह लगा के रखते हैं, दरवाज़ा बंद करके रखते हैं। जब भी आप अंदर जाते हैं तो आपका एक बेड होना है जो आपके अंदर एक्सपोजर एक्सपोजर को मॉनिटरिंग मॉनिटर करने के लिए आ, बताता है कि आप कितना एक्सपोज हुए हैं। अब बात आती है जब आप डील करने जाते हैं तो आपको क्या याद रखना, आपको तीन चीज़ें याद रखनी है। जैसे आप अंदर जा रहे हैं तो आपको याद रखना है, एक तो आपको टाइम, दूसरा प्रिंसिपल है डिस्टेंस, और तीसरा प्रिंसिपल है शील्डिंग।
ये तीन प्रिंसिपल को फॉलो करना है। डोजीमीटर, ओके बेटा, डोजीमीटर बोलते हैं इसको, ये मॉनिटरिंग डिवाइस होता है उसको डोजीमीटर बोलते हैं। मैं कह रहा हूँ ना, यहीं बैठे हैं, यहीं से निकलेंगे और यही एम्स पास होएंगे, फतेह करके आएंगे। ये हमारे डोजीमीटर यहीं बैठे हैं जो रेडिएशन को नाप रहे हैं बैठे बैठे। तगड़े हो भाई तुम। अब मैं बता रहा हूं कि आपको तीन चीजें ध्यान रखनी है, टाइम, टाइम, डिस्टेंस और शील्डिंग। तीन महत्वपूर्ण चीजों को आपको ध्यान में रखना है, है ना। या बोल रखा है बेटा कि जितना लीस्ट हो सके उतना लीस्ट टाइम आप स्पेंड करें। इसका ये मतलब नहीं है कि नर्सिंग केयर है वो कॉम्प्रोमाइज हो। पहला बात याद रखना, पहली बात यह है कि as least possible, least time, जितना कम हो सके उतना कम टाइम आप अंदर जाएं केयर करने के लिए। तो इसका दूसरा मतलब यह है कि इसका ये मतलब नहीं है कि केयर कॉम्प्रोमाइज हो। बोल रखा है कि एटलीस्ट आठ घंटे का शिफ्ट में आप तीस से चालीस मिनट स्पेंड कर सकते हैं उस व्यक्ति के साथ। एक शिफ्ट में तीस से चालीस मिनट आप स्पेंड करेंगे, लेकिन ये जो तीस मिनट है वो कोशिश करो इकट्ठे नहीं करने का, उसको ग्रुप कर दो, पाँच मिनट, पाँच मिनट, तीन मिनट, दो मिनट, चार मिनट, जैसी आपकी केयर हो। थ्रू आउट एट आवर्स में आप तीस से चालीस मिनट एक्सपोज हो सकते हैं। लेकिन आपको याद रखना है कि ये तीस से चालीस मिनट एक साथ एक्सपोज होने से अच्छा है थोड़ा थोड़ा एक्सपोज होएं तो आपके अंदर इसके जो लिथल इफेक्ट है वो नहीं होंगे। दूसरी बात है, जब आप डील करने जाते हो तो कोशिश करो एक, एक एटलीस्ट सिक्स फीट का दूरी आप बना के रखें। सिक्स फीट की दूरी मिनिमम आप अगर बना के रखते हैं तो रेडिएशन का जो इम्पैक्ट है वह कम होगा। At least we have to maintain distance of six feet in order to prevent a hazardous effect of radiation. ये आपको ध्यान रखना है। इसका फिर से ये मतलब नहीं है कि आप दूर दूर ही घूम रहे हो, घूमर कर रहे हो वहां जाके, नहीं बेटा, जो केयर है वो करनी है। और इसके लिए तीसरा इंपॉर्टेंट चीज हम यहाँ यूज कर रहे हैं वह है लेड एप्रन। एक वाइट कलर का एप्रन लाना, उसके ऊपर काले पेन से लिख देना लेड, तो वह हो जाता है लेड एप्रन। आप उस लेड एप्रन को यूज करते हैं। ये लेड एप्रन जो होता है वो बैरियर होता है बच्चे, जो रेडिएशन के इम्पैक्ट से हमें बचाता है। मजाक कर रहा हूँ, लेड एप्रन होते हैं जिसको हम यूज करते हैं। तो लेड एप्रन आपको यूज करना है, डिस्टेंस इतना मेंटेन करना है, टाइम इतना स्पेंड करना है। लेकिन सेम टाइम आपको याद रखना है कि कोई भी केयर पेशेंट की कॉम्प्रोमाइज ना हो सके, उस चीज को आपको ध्यान रखना है, है ना। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट बात है, तीन लीटर फ्लूइड इंटेक मेंटेन करके रखें।
अगर बाय चांस एक्सीडेंटली, ये प्रश्न पूछा हुआ है कि एक्सीडेंटली जो इम्प्लांट है वह रिमूव हो गया तो नर्स क्या करेगी? अगर इम्प्लांट है वह रिमूव हो जाता है तो हम क्या करेंगे? हमें कुछ नहीं करना है, हमें चिटल फोर्सेप जो लॉन्ग हैंडेड होती है चिटल फोर्सेप, उस चिटल फोर्सेप से उस इम्प्लांट को पकड़ना है और उसको एक कंटेनर में डाल देना है। जो कंटेनर कहाँ से बना है? लेड से। उस लेड कंटेनर में डालना है और इंसिडेंस आपको रिपोर्ट करनी है। आप उसको डायरेक्ट टच नहीं करेंगे, आप उसको ग्लव्स पहन के भी टच नहीं करेंगे। आप जो लॉन्ग फुट वाला जो होता है ना चिटल फोर्सेप, उसको यूज करते हुए उसको लेड कंटेनर में डाल के कंटेनर को बंद करना है। याद रखना, उसको आप इंट्रोड्यूस नहीं करेंगे फर्दर। ऐसा पूछा जाए कि फर्दर इंट्रोड्यूस करेंगे, नहीं करना है। अगर बाहर डिस्प्लेस हो गया, बाहर आ गया तो आप उसको पकड़ के लेड कंटेनर में डाल देंगे, ये याद रखना है। आप बोलेंगे पॉलीथीन की थैली, नहीं बेटा पॉलीथीन की थैली में भी नहीं है ना, नहीं हम तो एकदम इको फ्रेंडली है, कागज़ की थैली नहीं, ऐसा कुछ नहीं करना है, लेड कंटेनर में ही डालना है। इंट्रोड्यूस नहीं करना है, ग्लव्स पहन के नहीं पकड़ना है, डायरेक्ट हाथ से नहीं पकड़ना है। हम उसको चिटल फोर्सेप से ऐसा ऐसा करके ऐसा प्लेस करते हैं, पूरा इंसिडेंस रिपोर्ट फिर मेंटेन करते हैं। कोई गांव से कोई बहन मिलने आई है जो कि प्रेग्नेंट है, तो याद रखना ऐसे व्यक्तियों के पास कोई प्रेग्नेंट लेडी और 12 साल से छोटा बच्चा और बाबूजी 60 साल से ऊपर नहीं मिले तो ठीक है, नहीं तो फिर उनको मिलने बाद में कौन जाएगा। ये भी इंटरेस्टिंग बात है कि जब पेशेंट को रेडिएशन डिलीवर हो रहा है तो वह व्यक्ति स्वयं रेडिएशन के सोर्स को एक्सपल कर रही है, एक्सपोज कर रही है। तो कोई भी प्रेग्नेंट लेडी, चाहे वह रिलेटिव हो, उसको अलाउ नहीं करना चाहिए, नहीं तो वो रेडिएशन का टेराटोजेनेसिटी कॉज होगी। हम छोटे बच्चों को अलाउ नहीं करते, हम बूढ़े बच्चों को भी अलाउ नहीं करते हैं, ये याद रखना है ना। और अगर कोई डिस्चार्ज आता है, जैसे यूरिन है या और कोई डिस्चार्ज है और कोई सोइलिंग है, तो याद रखना है बेटा, अगर आप फीसेस की बात करें, यूरिन की बात करें, तो उसको डबल फ्लश करते हैं, बाथरूम में उसको डबल फ्लश करना है, इसको भी याद रखना है। और कोई और सोइल्ड डिस्चार्ज है उनको कंटेनर में प्लेस करके लिखना है रेडिएशनल हजार्ड, है ना। ये सब बातें आपको ध्यान में रखनी है और ये सब चीज़ें यहाँ अप्लाई होंगी। तो ये बात थी भैया रेडिएशन रेडिएशन। तो रेडिएशन थेरेपी के अंदर तो कम से कम प्रश्न गलत करके मत आना, बाय चांस अगर आपको पूछ ले तो। तो मैं आशा करता हूँ कि ये आपके समझ में आया होगा।
है ना। अभी हम देखते हैं नेक्स्ट महत्वपूर्ण बिंदु प्रश्न। तो ये था बेटा, यहाँ पे प्रश्न बहुत बड़ा था, डिस्कशन ज़्यादा था, लेकिन मैं बताना चाह रहा था कि एटलीस्ट आपको रेडिएशन के बारे में कोई क्वेश्चन पूछे तो आपको ये ध्यान में होना चाहिए, है ना। नेक्स्ट प्रश्न है स्क्रीन पे, आप उसको देखें और इसका आंसर दें। ये प्रश्न तो बहुत बार पूछा हुआ है, आप इसको पढ़ें और आंसर दें इसका, और इसका आंसर नेक्स्ट क्वेश्चन है स्क्रीन पे बेटा, इसको पढ़ें और इसका आंसर दें सभी बच्चे। कैंसर वाला भैया कभी नहीं बोलेगा सर कैंसर पड़ा, वह सोच रहा है ये क्या हो गया है। पेशेंट को रीनल फेलियर है, lab report indicate that he has elevated serum potassium, what additional priority information does nurse need to obtain? Hyperkalaemia है बेटा, इसको एडिशनल प्रायोरिटी इंफॉर्मेशन पूछा है, आप याद रखिएगा प्रायोरिटी इंफॉर्मेशन। क्या हाइपरकैलेमिया लेवल ऑफ कॉन्शियसनेस? नहीं साहब, ऐसा कुछ भी नहीं है। Serum potassium lab value for last several days का कोई मतलब नहीं है, सेवरल डेज से क्या फ़र्क पड़ता है, अभी बढ़ा हुआ है। आप इतना फैक्ट अगर आप जानते हैं कि हाइपरकैलेमिया के अंदर हम देखते हैं व्यक्ति के अंदर हार्ट अफेक्ट होने वाला है, और अगर हार्ट अफेक्ट होगा तो हमको ये चेंजेस कहाँ पे मिलेंगे, ईसीजी में। इसलिए हम उस पेशेंट के अंदर प्रायोरिटी में हमेशा जाते हैं बी, जो बी ऑप्शन है वह एकदम सही है। डायस्टोलिक अरेस्ट होता है, बहुत बढ़िया बेटा, आपको याद होना चाहिए, मैं जैसे पढ़ा चुका हूँ आपको कि पोटेशियम का एक प्रश्न हमने इलेक्ट्रोलाइट में देखा था, सो पोटेशियम भी देखा था और कैल्शियम का बारे में भी हम सुने थे। अगर पेशेंट के अंदर पोटेशियम जो है वो बढ़ा हुआ है, क्योंकि आप जानते हैं बेटा कि जब रीनल फेलियर होता है तो पेशेंट के अंदर हाइपरकैलेमिया होगा। पोटेशियम जो होता है उसका वैल्यू है वह किससे ज़्यादा हो गया साहब, ये 5.1 मिली इक्वलेंट पर लीटर से ज़्यादा है।
तो हम उसको हाइपरकैलेमिया बोलते हैं। और हाइपरकैलेमिया होगा तो पेशेंट के अंदर क्या होने वाला है, साइन सिम्टम्स की अगर हम बात करें तो उसके अंदर जो मसल्स होती हैं उन मसल्स के अंदर प्रोग्रेसिव असेंडिंग पैरालिसिस होगा। जो मसल्स होंगी उनमें क्या होएगा बेटा, वीकनेस होने वाला है। जो मसल्स होंगी उनमें फ्लैसिड पैरालिसिस होने वाला है। पेशेंट के अंदर फेलियर तक हो सकता है। ये सब हम देखते हैं इस व्यक्ति के अंदर होगा। और heart itself is a muscle, तो पेशेंट के अंदर क्या होगा, जो हार्ट है वह अफेक्ट होगा। और हार्ट अफेक्ट होगा तो आप देखेंगे उस व्यक्ति के अंदर क्या होने वाला है, ब्रेडिकार्डिया। पेशेंट के अंदर ब्रेडिकार्डिया होगा, इंडिविजुअल के अंदर हार्ट ब्लॉक होगा। हार्ट क्या हो जाएगा बेटा, ब्लॉक हो जाएगा। आप देखेंगे उस व्यक्ति के अंदर असिस्टोल हो जाएगा। और ये सब हम देखने वाले हैं इस व्यक्ति के अंदर जिसको हाइपरकैलेमिया है। तो in hyperkalaemia we can expect so and so presentation कि he could have what asystole. Even patient के अंदर ये सब हो सकता है, है ना। अब ये सब होता है। और आपको ईसीजी का बात मैंने बताया था आपको कि ईसीजी में क्या चेंजेस मिलते हैं। तो हाइपरकैलेमिया में पहला ईसीजी का चेंजेस मैंने बोला था कि पेशेंट के अंदर टॉल टेंटेड टी वेव होती है। टॉल टेंटेड टी वेव हम पढ़े हैं कि हाइपरकैलेमिया में टॉल टेंटेड टी वेव होती है। आप देख सकते हैं उस व्यक्ति के अंदर जो क्यू आर एस कॉम्प्लेक्स है वह क्यू आर एस कॉम्प्लेक्स क्या हो जाएगा बेटा, वाइड हो जाएगा। हमने देखा है कि क्यू आर एस कॉम्प्लेक्स है वह वाइड हो जाता है। पेशेंट के अंदर जो पी आर इंटरवल है वह पी आर इंटरवल क्या हो जाएगा, प्रोलॉन्ग हो जाएगा। लास्ट टाइम तो इवन मैंने ईसीजी भी बताई थी कि पेशेंट में टॉल टेंटेड टी वेव होगी, जो क्यू आर एस कॉम्प्लेक्स है वह क्या हो जाएगा बेटा, रिलैक्स हो जाएगा, वाइड हो जाएगा। पेशेंट के अंदर हम देखते हैं पी आर इंटरवल क्या हो जाएगा, प्रोलॉन्ग हो जाएगा। पेशेंट में इवन पी वेव जो होती है वह पी वेव क्या हो सकती है बेटा, एब्सेंट हो सकती है। ये सब हम पेशेंट के अंदर देखते हैं ईसीजी में। और ये सब होना है एक पेशेंट को जिसको क्या है, हाइपरकैलेमिया है। और मैंने आपको लास्ट क्लास में बताया था कि आप इनिशियल मैनेजमेंट क्या करेंगे अक्यूट कंडीशन में, और क्रॉनिक कंडीशन के अंदर आप मैनेजमेंट क्या करेंगे। आप साल्ब्यूटामोल इनहेलेशन कर सकते हैं, आप कैल्शियम ग्लूकोनेट दे सकते हैं, आप डायूरेटिक्स दे सकते हैं, आप पोटेशियम आयन एक्सचेंजर दे सकते हैं, डायलिसिस करा सकते हैं।
काइसलेट, केक्सलेट, ये सब बातें हमने पढ़ी थी और ये की जा सकती है हाइपरकैलेमिया को ट्रीट करने के लिए। तो याद होना चाहिए आपको हाइपरकैलेमिया, हाइपोकैलेमिया, ये सब बातें आपको ध्यान में होनी चाहिए। अगर हाइपोकैलेमिया की बात करें, ईसीजी चेंजेस इन हाइपोकैलेमिया, ये भी आप साथ में लिख लीजिए कि हाइपोकैलेमिया में क्या होगा। If potassium values are less than 3.5 milli equivalent per litre से पेशेंट के अंदर कम है तो उसको हम हाइपोकैलेमिया बोलते हैं। और हाइपोकैलेमिया के अंदर अगर हम देखते हैं तो पेशेंट के अंदर स्पास्टिक पैरालिसिस होता है। क्या होता है बेटा? स्पास्टिक पैरालिसिस, याद रखना आप इस बात को। पेशेंट के मसल्स में फटीगनेस होगा, पेशेंट के अंदर वीकनेस होगा, क्रैम्प्स होंगे, पेशेंट के अंदर कॉन्स्टिपेशन होगा, कॉन्स्टिपेशन होता है, पेशेंट में पॉलीयूरिया हो सकता है, पॉलीडिप्सिया हो सकता है। ये सब बातें हम पेशेंट के अंदर हाइपोकैलेमिया में देखते हैं। आपको मैंने उस दिन भी बताया था कि ईसीजी चेंजेस की अगर हम बात करें, क्योंकि ये प्रायः तो पूछे, याद रखिएगा कोई भी एग्जाम जिसमें सोडियम, पोटेशियम, कैल्शियम और मैग्नीशियम, चार तो ये इलेक्ट्रोलाइट याद रखिएगा और एक एबीजी को याद रखिएगा। अब उसके अंदर क्या याद रखना है तो भैया सोडियम, पोटेशियम, कैल्शियम, मैग्नीशियम की नॉर्मल वैल्यूज़ क्या हैं, हाइपो हाइपर क्या है, साइन सिम्टम्स क्या है और ईसीजी के चेंजेस क्या है और मैनेजमेंट क्या है। फिर भी आप बचना चाहते हैं तो उसका कोई बचाव नहीं है। ईसीजी चेंजेस रट्टा याद होना चाहिए, ये तो एकदम इजी सी बात है कि हाइपोकैलेमिया में क्या होगा। हम देखेंगे पेशेंट के अंदर हमको you wave दिखना चालू हो जाएगा। आप देखेंगे पेशेंट के अंदर जो टी वेव होती है वह टी वेव क्या हो जाएगी, स्मॉल हो जाएगी और इवन पेशेंट के अंदर टी वेव का इन्वर्सन हो सकता है। हम देख सकते हैं पेशेंट के अंदर टी वेव है वह स्मॉल हो सकती है, टी वेव का इन्वर्शन हो सकता है, पेशेंट के अंदर you wave आना चालू हो सकती है। पीआर यहाँ पे प्रलोंग हो सकता है पेशेंट के अंदर। आप देखेंगे पेशेंट में अरिथमियाज हो सकता है। हम देखे थे कि साहब ये चीज़ें हम एक्सपेक्ट करते हैं इस पेशेंट के अंदर। तो ये सभी बेसिक बातें हैं जो आपको ध्यान में होनी चाहिए। तो हाइपर हाइपो क्या है, ये आपका एग्जाम का प्रश्न था और यहाँ पे सीधी सी बात है, प्रायोरिटी की बात आएगी, ऑप्शन बी जो है वह करेक्ट आंसर है। तो आज का मैराथन यहीं ख़त्म करते हैं, नहीं तो नेक्स्ट क्लास में क्या करेंगे। तो आशा करता हूँ कि आपको ये जो भी मैराथन थी छोटी मोटी, इसको आप यूँ समझे कि दस प्रश्नों की मैराथन थी, जिसका अगला भाग अगले कुछ दिनों में या कल परसों जब भी टाइम मिलेगा आएगा। तो आप आप पढ़ते रहिएगा, ऐसे ही खिलखिलाते रहिएगा, फुल एफर्ट्स करना है आपको, तो ही आप एग्ज़ाम पास होंगे। तो कम से कम मैं ये बता रहा हूँ कि ये ये जो टॉपिक है उनको आप ज़रूर पढ़िएगा, क्योंकि ये एग्ज़ाम के पर्सपेक्टिव से इम्पोर्टेंट है।
तो thank you very much for your support and cooperation and love what you have rendered. बहुत बहुत धन्यवाद। खुश रहें, पढ़ाई करते रहें, आगे बढ़ते रहें, कल्याण हो आप सभी का।